Okay, okay, so now we will start this fourth lecture. हाँ, सो आई थिंक डबल और, uh, uh, मतलब double integral, double integral using polar form, वो शायद आपका पार्ट अभी क्लियर हो गया, ठीक है। अगर मैं सिंपली डबल को अगर मुझे कंबाइन करना है तो डबल में बेसिकली आपने पहले क्या लर्न किया है कि अगर लिमिट्स गिवन है तो डबल को सॉल्व कैसे करना है। See at the end double आने दो, सारे इंटीग्रल को सॉल्व करते समय आपको उसको सिंगल इंटीग्रल में ही कन्वर्ट करना है, क्योंकि आपके पास जितने भी सारे रिजल्ट्स है इंटीग्रेशन के, जितने भी सारे फॉर्मूलेज है, वो सारे फॉर्मूलेज आपके पास सिंगल इंटीग्रल के लिए ही थे। ओके, तो ऐसा कभी होगा नहीं कि डबल इंटीग्रल आपका एक टाइम पे सॉल्व हो जाएगा। At the end double integral भी आप सॉल्व करते हो तो एट द एंड आप एक सिंगल इंटीग्रल ही सॉल्व करते हो। एंड सेम लॉजिक आपको आगे कैरी करना है, ट्रिपल भी अगर आपको सॉल्व करना है सो एट द एंड उसको आपको, अ, सिंगल इंटीग्रल में ही कन्वर्ट करना है। तो डबल में आपने जो पार्ट लर्न किया है एज इट इज आपको अभी ट्रिपल में अप्लाई करना है। बट ट्रिपल में अभी थोड़ा क्या होगा कि आपकी जो डायग्राम जाएगी वो अभी थ्री डायमेंशन या फोर डायमेंशन में जाएगी, ठीक है, इसलिए उस केस में थोड़ा इमेजिन करना डिफिकल्ट होगा, बट आइडियाज़ वही है। ओके, सो डबल में आपका स्टार्ट क्या था, uh, अगर मैं कंबाइन करता हूँ पूरे इस यूनिट को, आपने स्टार्ट कैसे किया कि अगर, uh, मतलब इफ लिमिट्स आर गिवन, तो अगर डबल के लिमिट्स आपको गिवन है, ओके, दो टाइप के इंटीग्रल डबल में, inner and outer integral. Double में आउटर इंटीग्रल के लिमिट्स हमेशा कांस्टेंट आते हैं, ओके, बट इनर इंटीग्रल के लिमिट्स आपके वेरिएबल फॉर्म में भी आ सकते हैं। तो अगर वो दोनों लिमिट्स कांस्टेंट है तो आप किसी भी ऑर्डर से सॉल्व कर सकते हो। बट फिर से मैं वही, अ, रिपीट कर रहा हूँ कि रैंडम ऑर्डर से सॉल्व करो, बट उस केस में आपको प्रॉपर पता होना चाहिए कि एक्स के लिमिट्स कौन से और वाई के लिमिट्स कौन से हैं, मतलब double integral d x d y, okay, तो उसमें से अभी डबल इंटीग्रल में दो इंटीग्रल आते हैं, इनर इंटीग्रल और आउटर इंटीग्रल। तो ये पहले स्पेसिफाइड होता है कि जो आपका इनर इंटीग्रल है वो एक्स के लिमिट्स है कि वाई के लिमिट्स है। ओके, सिमिलरली जो आपका आउटर इंटीग्रल है वो एक्स के लिमिट्स है कि वाई के लिमिट्स है। तो अगर वो कहीं पे गिवन है क्वेश्चन में कि इनर इंटीग्रल आपके एक्स के लिमिट है, आउटर इंटीग्रल है, फिर आप ऑर्डर चेंज कर सकते हो। तो आप पहले डी वाई से करो या डी एक्स से करो, it doesn't matter. Okay, but अगर आपको पता ही नहीं कि इनर इंटीग्रल किसके लिमिट्स है तो फिर प्रॉब्लम होगी, ठीक है। जब वेरिएबल आ जाते हैं, इनर इंटीग्रल के लिमिट्स जब वेरिएबल में आते हैं तब कोई दिक्कत नहीं आती, क्योंकि अगर वो, अ, सपोज इनर इंटीग्रल के लिमिट्स आपके वाई में आ रहे हैं तो वो एक्चुअली एक्स के लिमिट्स है, रिवर्स होता है। Okay, for example if inner integral are vary from y to y square, तो आप पहले क्या करते हो, पहले एक्स से इंटीग्रेट करते हो, क्योंकि y and y square this are actually limits of x. हमेशा रिवर्स होता है, वाई के लिमिट्स है तो वो, अ, एक्स के वैल्यूज रहेंगे, एक्स के लिमिट्स है तो वो वाई के वैल्यूज रहेंगे। तो ऑर्डर को अगर आपको चेंज करना है तो आपको पहले ही पता होना चाहिए कि कौन से लिमिट्स एक्स के और कौन से लिमिट्स वाई के, तब आप चाहो तो किसी भी ऑर्डर से सॉल्व करो। Okay, this is all about constant case.
तो फिर उसमें बेसिकली आपने क्या लर्न किया है, रिजल्ट क्या था, if limits of inner integral are the function of x, अगर इनर इंटीग्रल के लिमिट्स एक्स में आते तो आपके ऑर्डर क्या आएगी, डी वाई डी एक्स, क्योंकि वो, अ, जो इनर इंटीग्रल है वो एक्चुअली वाई के लिमिट्स थे और उसके बाद जो आउटर इंटीग्रल है वो एक्स के लिमिट्स थे। एंड उसके, अ, after that if inner integral, uh, if limits of inner integral are in y then you have to integrate first with respect to d x and then with respect to d y. इस ऑर्डर को आप चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। उसके बाद एक रिजल्ट था कि अगर दोनों कांस्टेंट है तो आप किसी भी ऑर्डर से सॉल्व कर सकते हो, बट प्रोवाइडेड आपको एक्स के लिमिट्स और वाई के लिमिट्स वहाँ पे, अ, एक तो क्वेश्चन में ही चाहिए, या तो, अ, आपको मतलब वो पहले ही पता होना चाहिए कि ये चलो एक्स के लिमिट्स है, ये चलो वाई के लिमिट्स है, ओके। ये दिक्कत आपको मतलब अगर दोनों लिमिट्स सेम ही आ जाते zero to two, zero to two, उस केस में दिक्कत नहीं आती। आप दोनों में से किसी को भी एक्स के लिमिट्स ले सकते हो, किसी को भी वाई के लिमिट्स ले सकते हो। बट अगर ऐसे आ जाते कि zero to one and two to three, तो ये आप मतलब क्वेश्चन में कहीं पे ना कहीं पे मेंशन होगा कि जीरो टू वन ये एक्स के लिमिट्स है कि वाई के लिमिट्स है, या वन टू टू ये एक्स के लिमिट्स है कि वाई के लिमिट्स है, फिर उस केस में ऑर्डर को चेंज करना पॉसिबल होता है, ठीक है। <clears throat> फिर उसके बाद आपने क्या लर्न किया है, how to solve double integral without limits. तो आप उसके लिए एक रीजन ड्रॉ करते हो। अभी वो जो रीजन आपका आता है वो टू डायमेंशन का रीजन आता है, अभी मैं क्लियर करता हूँ वो टू डायमेंशन का क्यों आता है, अ, क्योंकि आप हमेशा, अ, रीजन कैलकुलेट करते समय आप प्रोजेक्शन लेते हो, ठीक है। और प्रोजेक्शन से, अ, हमेशा क्या होता है, जिस डायमेंशन में आप हो, आप कि वो डायमेंशन रिड्यूस होकर आप प्रीवियस डायमेंशन में आते हो। मीन्स अगर आप थ्री डायमेंशन प्रोजेक्शन से आपको जो भी डायग्राम मिलेगी वो टू डायमेंशन में मिलेगी। अगर आप फोर डायमेंशन में हो तो प्रोजेक्शन से जो भी आपको डायग्राम मिलेगी वो थ्री डायमेंशन में मिलेगी। तो एक्चुअली प्रोजेक्शन क्या करता है, प्रोजेक्शन जो आपकी करंट जो डायमेंशन है उसको वो रिड्यूस करता है, प्रीवियस डायमेंशन में आपको लेके आता है, ओके। वही एक पार्ट या यही लॉजिक यूज करके एक्चुअली आप डबल इंटीग्रल से एरिया कैलकुलेट करते हो, क्योंकि area concept is related with two dimension, okay. Logic use करके आप ट्रिपल इंटीग्रल से वॉल्यूम कैलकुलेट करने वाले हैं, क्योंकि वॉल्यूम भी आपकी क्या है, थ्री डायमेंशन की कंसेप्ट है, ओके। अ, वो वैसे वॉल्यूम के टाइम पे और भी इन डिटेल में एक्सप्लेन करता हूँ। तो विदाउट लिमिट का वो पार्ट था। फिर उसके बाद आपने देखा है double integral with polar coordinates, okay. Polar coordinates, coordinates में टोटली आपका पार्ट अलग हो जाता है। There is no relation between your Cartesian case means vertical strip and horizontal strip and the polar part, क्योंकि पोलर पार्ट में एक तो रेडियस वेक्टर आता है और रेडियस वेक्टर आप रैंडमली नहीं ले सकते, क्योंकि प्रीवियसली कार्टेशियन में जो वर्टिकल स्ट्रिप है वो आपको रैंडमली कहीं पे भी, अ, उस रीजन में कंसिडर करनी थी। बट रेडियल स्ट्रिप के समय रेडियल स्ट्रिप का एक एंड आपका हमेशा पोल पे चाहिए, ओरिजिन पे चाहिए, और अदर एंड आपके उस रीजन पे चाहिए, ओके। और जो भी रेडियल स्ट्रिप के लिमिट्स आते हैं वो आपके आर के लिमिट्स आते हैं, and, uh, to cover that whole region जैसे आप रेडियल स्ट्रिप को, uh, मूव करते हो that gives you limits of theta, okay. और पोलर में एक सबसे सिंपल पार्ट क्या होता है, उसमें कोई ऑर्डर नहीं रहती, मतलब, uh, ऑर्डर, uh, आपको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं पड़ती, हमेशा उसके ऑर्डर क्या आते हैं, पहले डी आर उसके बाद डी थीटा।
ठीक है। इसलिए ज़्यादातर क्वेश्चन पोलर, मतलब ज़्यादातर स्टूडेंट्स पोलर के क्वेश्चन प्रेफर करते हैं, क्योंकि उसमें कैलकुलेशन भी सिंपल होता है, ऑर्डर भी मतलब कंफर्म होते हैं कि आपको करना क्या, किस ऑर्डर से सॉल्व करना है। हम्म। फिर वो डबल के बाद आपने एरिया का टॉपिक लर्न किया है, okay, how to solve, how to find area of given region but using double integral. Okay, now will come to the next topic which is triple integral. <clears throat> तो ट्रिपल इंटीग्रल में भी सेम पार्ट से हमें डिवाइड करना है। तो पहले हमें यह लर्न करना है how triple integral with limits. तो अगर ट्रिपल इंटीग्रल के लिमिट्स गिवन है फिर उसको सॉल्व कैसे करना है। सेकंड केस जो आएगी ट्रिपल इंटीग्रल विदाउट लिमिट्स, उसको कैसे सॉल्व करना है। और एक और स्ट्रॉन्ग रिजल्ट है ट्रिपल इंटीग्रल में, जिसमें without drawing, without actually tracing that region और ड्राइंग that reason, आप डायरेक्टली ट्रिपल इंटीग्रल को सॉल्व कर सकते हो। That part is called as Dirichlet theorem या कुछ तो है, वो एक थ्योरम है। uh, जैसे आता है मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, उसके कंडीशंस इंपॉर्टेंट है। ओके, uh, तो मैं मेजर पार्ट ही एक्सप्लेन करता हूँ, कुछ ज़्यादा इन डिटेल में नहीं जाता, ठीक है, इसकी कुछ ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। हम्म। जहाँ पे भी आपको प्रॉब्लम आ रही है आप इमीडिएटली बोलो। हाँ, स्फेरिकल पोलर सिस्टम ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। ओके, और आप ज़्यादातर आप पोलर के ऊपर फोकस करो क्योंकि पोलर से चीज़ें और भी सिंपल हो जाती है। ओके, एक्स एंड वाई के केस में आपको पता है इंटीग्रेशन इतने ट्रिवियल नहीं आते, उसमें कैलकुलेशन रहता है या वो लेंदी भी हो सकता है, ठीक है। आ, ये आपके स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट्स है where x is equal to r sine theta cos phi, y is equal to r sine theta sine phi and z is equal to r cos theta. Okay, ठीक है। हम्म। आ, ये सबको समझ में आ रहा है कि x की value r sine theta cos phi कैसे आ रही है, y की value r sine theta sine phi कैसे आ रही है, z की वैल्यू r cos theta कैसे आ रही है। ये सारा, हाँ, ये सारा एक्चुअली इस डायग्राम से कैलकुलेट किया है। ओके, आपको मेजरली क्या याद रखना है, क्योंकि ये कभी वैरी नहीं होने वाला है, x के वैल्यूज, y के वैल्यूज, z के वैल्यूज। जैसे आपको आ, आप म्यूट करो आपका, हाँ हाँ, जैसे आपको स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट से सॉल्व करना है, x y z के वैल्यूज कभी चेंज नहीं होने वाले, चेंज क्या होने वाला है आपके लिमिट्स, ठीक है। तो ये आप ऐसे याद रखो कि कोई भी रीजन जैसे ही गिवन होता है उससे आपको इमीडिएटली समझ में आना चाहिए कि थीटा के वैल्यूज क्या है और फाई के वैल्यूज क्या है। आर भी आपको इमीडिएटली समझ में आता है, r is actually radius vector, तो उसके लिमिट्स आपको समझ में आ जाते हैं। तो अगर आप इस डायग्राम को देखते हो, ये आपके अभी थ्री डायमेंशन के डायग्राम है, आप इमेजिन करो इस ओरिजिन के अराउंड एक आपका स्पीयर है, आप इमेजिन करो, ओके, ये जो भी डायग्राम है this is only the first octant, पहला पार्ट है, फर्स्ट ऑक्टेंट है। There are total eight octant in three dimension plane, okay, उसमें से एक पहला पार्ट है। तो आप इमेजिन करो इस ओरिजिन के अराउंड एक आपका स्पीयर है और उसके आप कोऑर्डिनेट्स कैलकुलेट कर रहे हो, ठीक है। जो फाई आपका है, फाई एंगल के आपको मैं बोलता हूँ, फाई एंगल आपका हमेशा एक्स वाई प्लेन के ऊपर ही आता है, एक्स वाई प्लेन आप बोल सकते हो फ्लोर के ऊपर आता है, ठीक है। इसलिए जब आप टोटल स्पीयर कंसिडर करते हो, टोटल स्पीयर मतलब टोटल स्पीयर और एक्स वाई प्लेन, ओके, इन दोनों का इंटरसेक्शन आपको पता है एक सर्कल आने वाला है, या आपने पहले ही लर्न किया कि जब भी आप प्लेन को पास करते हो स्पीयर में से एक सर्कल ही आता है, ठीक है। इसलिए जो फाई के लिमिट्स आपको उस टोटल सर्कल को कवर करना है, okay, to cover that whole circle you need to vary phi from zero to two pi, okay, इसलिए फाई के लिमिट्स आपके हमेशा क्या रहे, जीरो टू टू पाई। अभी मेरा क्वेश्चन क्या है, what happen if I consider the hemisphere. Hemisphere अगर आप कंसिडर करते हो, हेमिस्फीयर मतलब क्या है, एक्स वाई प्लेन का ऊपर का पार्ट ही कंसिडर करो, नीचे का पार्ट आपने अभी आ, चलो रिमूव किया, हेमिस्फीयर हाफ पार्ट, ठीक है। हेमिस्फीयर के टाइम पे भी दोनों का इंटरसेक्शन क्या है, होल सर्कल है, तो उस टाइम पे भी आपके फाई के लिमिट्स क्या आएँगे, zero to two pi, okay. तो क्या रिजल्ट बन गया, स्फीयर के टाइम पे भी zero to two pi, hemisphere के टाइम पे भी zero to two pi. What happen if I consider this sphere in positive octant only या फर्स्ट ऑक्टेंट ओनली, अगर आप उस सेम स्फीयर को फर्स्ट ऑक्टेंट में कंसिडर करते हो तो आपके लिमिट्स क्या आएँगे, आप zero to pi by two. आप फर्स्ट ऑक्टेंट में, मतलब यही डायग्राम आपको रेडी करनी है, ये डायग्राम एक्चुअली फर्स्ट ऑक्टेंट की है, ओके। फर्स्ट ऑक्टेंट में बस इतना ही पार्ट आएगा, ये ऐसा कुछ तो सर्कल मिल जाएगा। और इस रीजन में आप चेक करो एक्स और वाई में एंगल क्या आता है, pi by two. So in that case your phi vary from zero to pi by two. यही थ्री केसेस है आपको, full sphere, hemisphere and the part of sphere in first octant. तो फाई के लिमिट्स अभी क्लियर हो गए, ओके। इसको इमेजिन भी कैसे करना है, फ्लोर के ऊपर चल रहा है वो सब कुछ, एक्स वाई प्लेन के ऊपर चल रहा है। Now come to the theta, जो रेडियस वेक्टर और जेड एक्सिस, ठीक है, uh, इन दोनों में जो एंगल क्रिएट किया है that angle will be theta. Now here जो आपके गिवन कोऑर्डिनेट्स है, एक्स की वैल्यू, वाई की वैल्यू, जेड की वैल्यू, अगर आप यही वैल्यूज लेते हो ना, you cannot change this approach. मतलब जो थीटा है वो आपको रेडियस वेक्टर और जेड इन दोनों का ही एंगल लेना है। अगर आप, आपको अगर लगता है कि चलो मुझे थीटा, मुझे थीटा एक्चुअली और रेडियस वेक्टर का एंगल लेना है, तो एक्चुअली ऊपर के वैल्यूज भी चेंज हो जाएँगे, ठीक है। इसलिए मतलब जैसे एक्सप्लेन कर रहा हूँ आप वैसे याद रखो। अगर आपको कुछ चेंज करना है, मतलब x equal to y, y equal to z, तो उस हिसाब से भी चेंजेस आ जाएँगे, ठीक है। So here theta is, in this question I define angle between radius vector and and तो आप अभी इमेजिन करो आपका स्पीयर क्या है, we have a sphere around origin zero zero zero, okay. So ये जो एंगल है to cover that whole sphere, actually आप कैसे मूव करने वाले हो, इस पॉइंट से लेकर जेड का अपोजिट एक्सिस तक, यहाँ तक, ठीक है। आप देखोगे ऐसे एक रिंग मिल जाएगी आपको, ठीक है। आपने एक्चुअली ऐसे आधा मूव किया है, means your theta vary from zero to pi. आप इमेजिन करो कि यहाँ पे बस एक आधा सर्कल आ रहा है, फिर फिर इसी सर्कल को क्या करो, मतलब एक रिंग आ रही है उसको फिर zero to two pi rotate करो। ओके, जब आप zero to two pi rotate करते हो तब आपका वो टोटल स्फीयर कवर हो जाता है। ये एक्चुअली मतलब इसके पीछे सारा रीजन था, ठीक है। तो जब भी आपको थीटा के लिमिट्स याद रखने हैं, थीटा के लिमिट्स हमेशा क्या आते हैं, जेड एक्सिस से स्टार्ट स्टार्ट हो जाते हैं टू निगेटिव जेड एक्सिस। तो यहाँ से आपने स्टार्ट किया, your angle is zero, come to negative Z axis, your angle is pi. So हमेशा थीटा आपका वैरी होगा zero to pi. What happen if I take hemisphere, उस केस में क्या होगा, zero to pi by two. आप चेक करो ना, हेमिस्फीयर में, हेमिस्फीयर में जेड का पॉजिटिव पार्ट ही आएगा या एक तो जेड का निगेटिव पार्ट आएगा। ओके, अभी उस केस में निगेटिव जेड एक्सिस है ही नहीं, तो आप कहाँ तक जाओगे, zero to pi by two तक ही, ठीक है। और आप जब पॉजिटिव ऑक्टेंट में आओगे तब भी वही होगा, zero to pi by two, ठीक है। तो ऐसे इमेजिन करके अगर आप याद रखते हो ना, तो फिर इसमें इस वेरिएबल में कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। ओके, मैंने वही एक्सप्लेन किया कि आपको थीटा के लिमिट्स कैसे याद रखने, थीटा के लिमिट्स हमेशा कैसे याद रखने, positive Z axis to negative Z axis. तो जब आप हेमिस्फीयर लेते हो so only zero to pi by two, first octant लेते हो zero to pi by two. Okay, same phi full sphere है तो zero to two pi, hemisphere है तो zero to two pi again, and first octant है तो zero to pi by two. फिर इसके बाद स्फेरिकल के ऊपर कोई क्वेश्चन नहीं है। Then cylindrical polar system, actually अगर आप देखते हो ना तो सिलेंड्रिकल पोलर सिस्टम का कोई यूज़ नहीं है, ठीक है। आपको मैं आगे एक्सप्लेन करता हूँ, तो अगर आपको लगता है तो आप यूज़ करो, बट ये सारा आपके रेगुलर मेथड से भी सॉल्व हो जाता है, तो स्पेशली इसमें कन्वर्ट करने की वैसी कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, कुछ एमसीक्यूज थे जो कुछ स्टूडेंट ने सिलेंड्रिकल से सॉल्व किए, बट कोई ज़रूरी मतलब ज़रूरत है ही नहीं, मतलब ये रिजल्ट एक्स्ट्रा आपका आ जाएगा, या आप वैसे भी आपके रेगुलर अप्रोच से भी सॉल्व कर सकते हो। तो आपको समझ में आ रहा है तो आप सॉल्व करो। हाँ, नाउ फॉर ट्रिपल इंटीग्रल, अभी फर्स्ट पार्ट कौन सा है, how to find order of given triple integral if all three limits are given. अगर आपको सारे लिमिट्स अगर गिवन है तो उस केस में ऑर्डर कैसे कैलकुलेट करनी है। तो सेम रिजल्ट जैसे डबल का था वैसे, if limits of inner integral are function of x and y, तो ये एक्चुअली क्या आते हैं, जेड के लिमिट्स आते हैं, तो आपको पहले जेड से इंटीग्रेट करना है। हमेशा रिवर्स होता है, लिमिट्स अगर एक्स में है तो वो वाई के वैल्यूज है, लिमिट्स अगर वाई में है तो वो एक्स के वैल्यूज है, ऐसा होता है। ओके, तो एक्स एंड वाई के लिमिट्स है तो ये जेड के वैल्यूज है। अभी जेड का पार्ट हो गया, डी जेड से आपने इंटीग्रेट किया, कुछ तो सॉल्व होकर आपको वैल्यू मिल जाएगी। फिर उसके बाद एक्स के लिमिट से, एक्स के लिमिट से तो अदर वेरिएबल यूज करना है, अदर वेरिएबल दो ही थे, वाई और जेड, बट उसमें बट उसमें से जेड आपने ऑलरेडी यूज किया है, तो ये ऑब्वियसली क्या होगा, this are the limits of y only, ठीक है। So firstly integrate with respect to z, after that since limits are in x so integrate with respect to y, और लास्ट में कांस्टेंट है तो वो limits with respect to x. इसमें भी सेम रिजल्ट आपका कैरी हो जाएगा। इसमें भी जो आपका आउटर इंटीग्रल है, आउटर इंटीग्रल के लिमिट्स हमेशा कांस्टेंट आएंगे, ऐसा कभी नहीं होगा कि आउटर इंटीग्रल के लिमिट्स आपके वेरिएबल फॉर्म में आ रहे हैं। Okay, so please remember this.
हाँ। तो अभी इस हिसाब से आप रिजल्ट वर्कआउट कर सकते हो, तो बाकी केसेस कंसिडर करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, ये अभी जो एक्सप्लेन किया वही था, total sphere, hemisphere, positive octant. हाँ आ, हाँ हाँ, इलिप्सॉइड का एक्सप्लेन कर रहा हूँ। हम्म, हाँ ठीक है। आ, आप अपना माइक्रोफोन म्यूट करो, आ, कुछ स्टूडेंट की वजह से डिस्टर्ब हो रहा है। Okay, for complete ellipsoid, ellipsoid में आ, अगर आप कंपेयर करते हो ना, ellipsoid is very similar to sphere. Okay, but sphere का शेप क्या होता है कि डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन, मतलब रेडियस वेक्टर जो आपका है वो कांस्टेंट रहता है स्पीयर में। ओके, इसमें इलिप्सॉइड में वो पार्ट नहीं रहता, इसके इसलिए इसके लिमिट्स कुछ अलग अलग आ जाते हैं। ओके, आप देखो कैसे करना है। एट द एंड मतलब पैरामेट्रिक फॉर्म क्या होता है, आपको ऐसे एक्स वाई जेड के वैल्यूज कैलकुलेट करने भी सेटिस्फाइज दिस इक्वेशन। तो here I have to put x is equal to, it is very similar to your spherical polar coordinates. बस आपको करना है क्या है, ए से मल्टीप्लाई करना है एक्स को क्योंकि एक्स के नीचे ए था, बी से मल्टीप्लाई करना है क्योंकि नीचे बी था, और जेड को सी से मल्टीप्लाई करना है नीचे सी था। ओके, तो जब ये वैल्यूज पुट करते हो ना, एल एच एस का सिंप्लीफिकेशन क्या आएगा, if I put x is equal to r sine theta cos phi, y equal to b r sine theta sine phi और z equal to c r cos theta, तो एल एच एस का सिंप्लीफिकेशन क्या आएगा? किसी ने ट्राई किया ये? What is value of x square upon a square plus y square upon b square plus z square upon c square? R square आता है। ओके, ये आपने एक्चुअली मिस किया था, इसकी वजह से ज़्यादातर कंफ्यूजन हो रहा है। अगर आप ये पैरामेट्रिक फॉर्म यूज करते हो तो एल एच एस का सिंप्लीफिकेशन एक्चुअली आपका आता है आर स्क्वायर। तो इलिप्सॉइड का पोलर में इक्वेशन क्या आता है, r square equal to one. Remember the equation of ellipsoid in r square equal to one. ठीक है, हाँ, और इस केस में d x d y d z को आपको, आपको रिप्लेस करना है r square sine theta d r d theta d phi. Sphere के टाइम पे ये एबीसी नहीं आता, और इलिप्सॉइड में आपको एबीसी फैक्टर भी मल्टीप्लाई करना है। ओके, एट द एंड ये जो वैल्यू आ रही है ना आपकी A B C r square sine theta, ये एक्चुअली जैकोबियन है। Okay, Jacobian of x y z with respect to r theta and phi, ये आपने एम वन में कैलकुलेट किया है। ओके, ये एक्चुअली एक रिजल्ट है, ये थ्योरम है, फेमस थ्योरम है। जब भी आपको कार्टेशियन को पोलर में कन्वर्ट करना है, ओके, तो d x d y d z को d r d theta d phi में अगर आपको कन्वर्ट करना है तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर जो आपका आता है वो जैकोबियन आता है। ठीक है, इसलिए प्रीवियसली सर्कल के भी टाइम पे आप चेक करो, डी एक्स डी वाई को मैंने रिप्लेस किया था r d r d theta, so in that case also your r is Jacobian, Jacobian of x y with respect to r and theta. ठीक है, ये सारा जैकोबियन से आपको वो वैल्यू मिल रही है। हाँ ठीक है, तो ये पार्ट तो आई थिंक क्लियर है कि x equal to a, y equal to a, z equal to a, similar to spherical polar coordinate system. हाँ, लिमिट्स आप देखो तो अगर आप इलिप्सॉइड को कंपेयर करते हो तो ellipsoid is also very similar to sphere, इसलिए थीटा और फाई के लिमिट्स में कुछ भी चेंज नहीं हो रहा, zero to pi, zero to two pi, जैसे एक्सप्लेन किया था वैसे आप याद रखो। हाँ, बट यहाँ पे वैल्यूज के वजह से, मतलब एक्स वाई जेड इस वैल्यूज के वजह से आपको देख, देख, देखते समय ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे आर की वैल्यू तो चेंज हो रही है, हमेशा आर की वैल्यू वन तो नहीं है, जीरो टू वन तो आपको इमेजिन नहीं हो रहा है, बट ऐसा नहीं है।
आपका इक्वेशन क्या है, जब आप ये वैल्यूज पुट करते हो तो एल एच एस में आपको मिलता है आर स्क्वायर, तो आपका इक्वेशन क्या बनता है, R square equal to one. Means आप स्पीयर के ऊपर कोई भी एक पॉइंट कंसिडर करो, रैंडम कहीं पे भी एक पॉइंट कंसिडर करो, उस पॉइंट पे आर स्क्वायर की वैल्यू क्या है, वन। इट इंप्लाइज आर की वैल्यू क्या है, one. This is just because of this substitution. Okay, क्या एक्सप्लेन कर रहा हूं मैं, आप स्पीयर के ऊपर कोई भी एक पॉइंट कंसिडर करो, उस पॉइंट पे आपको पता है कि because of this substitution R square की वैल्यू क्या आती है, one. This implies the value of R is one. So in this case your R vary from zero to one always. तो अगर एलिप्सॉइड का क्वेश्चन आता है, आर के लिमिट्स तो आपके हमेशा फिक्स ही रहेंगे जीरो टू वन, ये कभी चेंज नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि आपका सब, या अगर आपको वो कैलकुलेट भी करना है, ये एक्स वाई जेड के वैल्यू इस, इस इक्वेशन में पुट करो, आपको आर की वैल्यू मिल जाएगी। यही आपने किया भी था, जब आप एरिया कैलकुलेट करते हो ना, कभी-कभी इक्वेशन आपका, अ, कार्टेशियन में रहता है, तो आपको अगर आर की वैल्यू कैलकुलेट करें तो आप, अ, एक्स और वाई की value, x equal to R cos theta, Y equal to R sine theta की वैल्यू उस इक्वेशन में पुट करते हो, तब जाके आपको आर की वैल्यू समझ में आती है। ये मैं ले, ले भी रहा, अ, असाइनमेंट के टाइम पे एक और बार भी एक्सप्लेन करता हूँ। बट आर के लिमिट्स कैलकुलेट करने के लिए हमेशा डायग्राम से वो आपको नहीं समझ में आएगा। सबसे बेटर वे क्या है, आप वो एक्स वाई जेड के वैल्यूज गिवन इक्वेशन में पुट करो एंड सॉल्व फॉर आर. जो भी आर के लिमिट, जो भी आर की वैल्यू आपको मिल जाएगी, that value actually gives you limits of R, ठीक है। तो इसलिए एलिप्सॉइड के सारे क्वेश्चन में आर के लिमिट जीरो टू वन आते हैं। रीजन इसका क्या है, because of R square equal to one, ठीक है। अब ये पार्ट क्लियर हो रहा है सबको एलिप्सॉइड का। Otherwise it is very similar to, it is very similar to sphere. But आप अगर यही लॉजिक यूज करते हो ना स्पीयर में, मैं आपको स्पीयर में भी एक्सप्लेन करता हूँ। स्पीयर में हमने क्या पुट किया था, x equal to this, y equal to this, z equal to this. Sphere का इक्वेशन क्या है आपका, x square plus y square plus z square equal to a square. पता नहीं कहाँ पे अभी। स्पीयर का इक्वेशन आपका क्या है, x square plus y square equal to a square या जो भी है। बट यहाँ पे एल एच एस की वैल्यू क्या आती है, x square plus y square plus z square की वैल्यू क्या आती है, r square. So it implies r square equal to a square, therefore r equal to a. इसलिए स्पीयर के टाइम पे आर की वैल्यू कैसे वैरी हो जाती है, zero to a. A is the radius of the, uh, given sphere. But ellipsoid के टाइम पे आर स्क्वायर इक्वल टू, यहाँ पे आप चेक करो, आर स्क्वायर एल एच एस में आने वाला equal to a square, therefore r r always vary from zero to a. Same logic है, एलिप्सॉइड में भी लेफ्ट साइड में आर स्क्वायर आने वाला है, but r square equal to one है, इसलिए आर हमेशा क्या होगा, zero to one. So don't go from diagram, okay. Diagram को अभी आपने चेंज किया, this diagram is for Cartesian form, तो ये डायग्राम आप पोलर में तो कभी यूज नहीं कर सकते। आपका कंफ्यूजन वही हो रहा है कि आप ये सेम डायग्राम ले रहे हो, ये एक्चुअली ये पे ड्रॉ भी नहीं करना चाहिए था, बट ये जो डायग्राम थी ये डायग्राम आपकी कार्टेशियन की डायग्राम है। जब आप पोलर में आते हो तो डायग्राम आपकी चेंज हो जाएगी, मतलब इमेजिन करते समय डायग्राम तो एट आपका आंसर तो वही आने वाला है। जब आप इमेजिन करते हो तो पोलर में पार्ट अलग है। पोलर में आप, आप खुद ही इमेजिन करो, यहाँ पे कोई भी एक रैंडम पॉइंट ले लो, उस पॉइंट पे आर स्क्वायर की वैल्यू वन है, ओके, बट दिखाई देते समय ये डिस्टेंस इक्वल नहीं है, ठीक है। सिलेंडर की वैसे कुछ ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, तो ये पार्ट में हाँ। अगर कुछ पार्ट मिस हो जाता है तो आप मुझे इमीडिएटली बोलो। So now the first is direct evaluation question, ये भी जनरली आता है आपको, या अभी अगर ऑनलाइन थियरी जो भी एग्जाम रहेगी उसमें भी ऐसे टाइप के क्वेश्चन कंफर्म रहेंगे। इसमें लॉजिक सिंपल है, इनर जो इंटीग्रल है उसके लिमिट्स एक्स, एक्स एंड वाई में आ रहे हैं, तो पहले आपको जेड से इंटीग्रेट करना है, ओके। आफ्टर दैट एक्स के लिमिट्स है तो आपको वाई से इंटीग्रेट करना है, उसके बाद कांस्टेंट है तो लास्ट वेरिएबल एक्स। इस ऑर्डर से आप सॉल्व करो तो आपको वो फाइनल आंसर मिल जाएगा। कैलकुलेशन थोड़ा लेंदी है, बट अगर आप प्रॉपर कंप्लीट करते हुए will get the final answer. That answer is five by eight. मेरा क्वेश्चन क्या है, uh, अभी यहाँ पे मैंने ये इस ट्रिपल इंटीग्रल को सॉल्व किया है और मेरा आंसर क्या आ रहा है, five by eight. So what this five by eight gives you, किसी को पता है? ये जो फाइव बाई एट नंबर आ रहा है, ये नंबर एक्चुअली क्या दे रहा है आपको? वॉल्यूम इन, uh, विच डायमेंशन? हाँ, very good, volume in four dimension. ये आपका एक्चुअली रेगुलर वॉल्यूम नहीं है, क्योंकि आप जब भी वॉल्यूम ये वर्ड यूज करते हो ज़्यादातर आपके दिमाग में क्या आता है, वॉल्यूम इन, uh, थ्री डायमेंशन है, वॉल्यूम इन, uh, हाँ वॉल्यूम इन थ्री डायमेंशन। एक मिनट, हाईलाइट्स कर सकता हूँ। हाँ, तो आपके दिमाग में बेसिकली क्या आता है कि वॉल्यूम इन, uh, हाँ, वॉल्यूम इन मतलब वॉल्यूम वर्ड अगर आप यूज करते हो तो जनरली आपके दिमाग में क्या आता है, इन थ्री डायमेंशन। बट आप याद रखो कि अगर आप triple integral of f of x y z ले रहे हो, ये एक्चुअली फंक्शन क्या है, f of x comma y comma z. तो जब भी आपको इसको ड्रॉ करना है ना, f of x y z को आपको एक और वेरिएबल लेना होगा which is से u. So u equal to f of x y z आएगा, तो इसके जो डायग्राम जाएगी वो जाएगी फोर डायमेंशन में। तो ये वॉल्यूम तो देगा but volume in four dimension, ठीक है। तो ये ज़्यादातर इसमें आप मिस्टेक करते हो, ये आ भी जाते हैं आपको ऐसे क्वेश्चन वन मार्क के लिए, the triple integral gives you volume in two dimension, sorry three dimension, four dimension and so on, ठीक है। सेम है जीरो वन माइनस एक्स है मतलब, आ, हाँ, इसको आपने कैसे सॉल्व किया है, ओके, एक्स है तो जेड, फिर इस पे टू वाई तो एक्स, ठीक है, ज़्यादा इसमें नहीं है, वाई और एक्स के लिमिट से। हाँ हाँ ये ना, हाँ शायद इसके वजह से आपका वो कंफ्यूजन हो रहा है। आ, हम्म। अभी इस क्वेश्चन में क्या है, आ, ये एक्चुअली क्वेश्चन में मेंशन होना चाहिए था। आ, सी ये जो लिमिट्स है ना, zero two three, two two three, one two two, ये वेरिएबल के फिक्स लिमिट्स है। मतलब क्या है, जैसे इस क्वेश्चन में एक्चुअली क्या गिवन चाहिए था ब्रैकेट में, आ, The value from one to two मतलब one to two these are actually limits of x okay two to three these are actually limits of y and zero to three these are actually limits of ये एक्चुअली ब्रैकेट में कहीं पे मेंशन चाहिए था। अगर ये मेंशन है तो ये आप रैंडम ऑर्डर का यूज़ कर सकते हो, ठीक है? अगर आपको चेंज भी करना ऑर्डर चेंज करना मतलब क्या है? ये पार्ट ये जो पार्ट है जेड का, ये पार्ट आप पहले ले लो ओके वाई का पार्ट है जो आप लास्ट में ले लो एक्स स्क्वायर का पार्ट चाहो तो आप लास्ट में ले लो मतलब ये सीक्वेंस आप चेंज कर सकते हो। बट ये चेंज करने के लिए आपको एक्स के लिमिट्स वाई के लिमिट्स और जेड के लिमिट्स पता होने चाहिए, तभी आप ये सीक्वेंस चेंज कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन में वो ब्रैकेट में मेंशन होना चाहिए था कि एक्स के लिमिट्स कौन से और वाई के लिमिट्स कौन से, तब जाके ये पार्ट क्लियर हो सकता था। ऐसे ऑर्डर इमेजिन करना या कैलकुलेट करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है, ठीक है? तो जिस वे से ये दिया है उस वे से डायरेक्टली ऑर्डर कैलकुलेट करना पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे कहीं पे ना कहीं पे मेंशन होना चाहिए था कि एक्स के कौन से लिमिट्स है वाई के कौन से लिमिट्स है, फिर आप रैंडम ऑर्डर ले सकते हो, ओके? समझ में आ रहा है ये? हाँ तो वो एक पार्ट ब्रैकेट में होना चाहिए था, तब ये क्लियर हो जाता। ऑर्डर चेंज कर सकते हो but provided if limits are known which are the limits of x, which are the limits of y, which are the limits of z। तो आप ऑर्डर चेंज करो बट लिमिट्स को चेंज मत करो। जिस भी ऑर्डर से आपको सॉल्व करना है करो बट लिमिट को चेंज मत करो। ये प्रॉब्लम कब नहीं आएगी? अगर तीनों लिमिट्स आपके सेम आ जाते हैं, one to two, one to two, one to two, फिर ये प्रॉब्लम नहीं आती, तो फिर ये क्वेश्चन आपका वर्कआउट हो जाता। हम्म। बोलो अगर क्या डाउट। ठीक है, आ, ऐसे क्वेश्चन थोड़े लेंदी हो जाते हैं बट आप आ, एक तो ट्राई करके रखो, ठीक है। आ, पहले डीजेड से इंटीग्रेट करते समय यहाँ पे इसको ए पुट करना है, एम स्क्वायर पुट करना दिया भी है हिंट में, ओके। ये लेंदी होगा, कैलकुलेशन आ जाता है। आप ज़्यादातर फोकस कंसेप्ट के ऊपर, कुछ कैलकुलेशन लेंदी है, ठीक है, आपको आधा सॉल्व होगा आधा नहीं भी सॉल्व होगा, या कुछ इतने भी ट्रिवियल नहीं है, बट आपको कंसेप्ट क्लियरली समझ में आने चाहिए, अप्रोच क्लियर होना चाहिए कि किस मेथड से करना है, पोलर से करना है कि नहीं, कार्टेशियन से करना है कि नहीं, वो पार्ट। हाँ, आ, ये क्वेश्चन अभी के लिए मैं स्किप कर रहा हूँ क्योंकि ये इस मेथड से नहीं ट्राई करना है, ठीक है। अभी ट्रिपल का पहला पार्ट हो गया जिसमें अगर लिमिट्स गिवन है तो आपको एक स्पेसिफिक ऑर्डर से सॉल्व करना है, इसलिए हाँ अभी उसके बाद मैं सेकंड पार्ट ले रहा हूँ। इसके बाद एक्चुअली आपको सेकंड क्या प्रिपेयर करना है, ये डिरिक्लेट थ्योरम। ये सीक्वेंस ऐसे मत रखो आप, इसको सेकंड शिफ्ट करो, क्योंकि आप मतलब आपका अप्रोच क्या होगा कि अगर पहले लिमिट्स है तो डायरेक्टली सॉल्व हो जाएगा, लिमिट्स नहीं है तो मुझे क्या चेक करना है, ट्रिपल को सॉल्व करते समय मुझे क्या चेक करना है कि whether it satisfies the Dirichlet theorem, सेटिस्फाई कर रहा है तो मैं डिरिक्लेट से करूँगा, अगर नहीं कर रहा है तो मेरे पास लास्ट ही ऑप्शन है सॉल्व करने का। तो वो पार्ट, वो जो भी थर्ड पार्ट है वो थर्ड पार्ट और वॉल्यूम का पार्ट ऑलमोस्ट सिमिलर है, मतलब वॉल्यूम के सारे क्वेश्चन और ये जो थर्ड पार्ट है वो सेम लॉजिक से हो रहा है, इसलिए वो थर्ड पार्ट लेने के बाद मैं इमीडिएटली वॉल्यूम के ऊपर आता। ओके, चलो किस, अ, मतलब, can anyone explain me what is mean by Dirichlet theorem? क्या समझ में आ रहा है आपको डिरिक्लेट में, या how you identify the problems on Dirichlet theorem? Just focus on this second result, बाकी रिजल्ट की जरूरत नहीं है। How you identify the problems on Dirichlet theorem, ये बेसिकली क्या करता है, आपको ये डायग्राम समझ में आ रही है, x plus y plus z equal to one, ये क्या है? एक ऐप भी आता है जियोजेब्रा करके, ओके, एंड्रॉयड ऐप है, आप वो डाउनलोड करो, आप हमेशा एक्चुअली आपके मोबाइल में रखो, ओके, आपको आगे भी किसी भी केस में ये यूजफुल है। उसमें ये डायग्राम्स बहुत अच्छे से आपको समझ में आएँगे। वॉल्यूम का जो पार्ट है ना, उसमें जो डायग्राम्स मैंने ड्रॉ किए वो एक्चुअली उस ऐप से ड्रॉ किए सारे, तो उसमें क्लियरली रीजन दिखाई देता कि ये कौन सा रीजन है, कैसे वो, मतलब इमेजिन, इमेजिनेशन पावर आपकी इंक्रीज हो जाएगी। तो उसमें आप चाहो तो वो पुट करके देख सकते हो कि ये कौन सा रीजन है। ये एक्चुअली क्या है, x plus y plus z, आप इसको कैसे इमेजिन करो, एक्स के ऊपर एक पॉइंट ले लो वन जीरो जीरो, वाई के ऊपर एक पॉइंट ले लो जीरो वन जीरो, जेड के ऊपर एक पॉइंट ले लो जीरो जीरो वन, और इन तीनों पॉइंट में से ओके पास, अ, मतलब एक प्लेन कंसिडर करो which passing through this three points, ये आपका रीजन है। ओके, उसके अंडर, उस प्लेन के अंडर जो भी, अ, रीजन, अ, मतलब जो भी वॉल्यूम मिल रहा है उस वॉल्यूम के लिए आप सॉल्व कर रहे हो। डिरिक्लेट थ्योरम एक्चुअली क्या है, जो भी गिवन वॉल्यूम है ना, उस गिवन वॉल्यूम को एक्चुअली इस रीजन में कन्वर्ट करना है, मतलब रीजन मतलब, अ, volume which is bounded by this plane. जो भी गिवन वॉल्यूम है उस वॉल्यूम को वो कौन से वॉल्यूम में कन्वर्ट करता है, a volume which is bounded by this plane, x plus y plus z less equal one. Less equal one का मीनिंग आपको समझ में आ रहा है, okay, bounded part where x is positive, y is positive, z is positive, वो है मेंशन, शायद थ्योरम में नहीं दिया है। तो ये इसके पीछे रीजन है, वो उस वॉल्यूम में कन्वर्ट करता है। फिर क्या हो जाता है कि x plus y plus z less equal one का वॉल्यूम और आपके गिवन क्वेश्चन का वॉल्यूम दोनों सेम वॉल्यूम है, तो गिवन क्वेश्चन का वॉल्यूम कैलकुलेट करने से अच्छा कि आप इसका वॉल्यूम कैलकुलेट करो, क्योंकि इस केस में डायरेक्ट रिजल्ट है gamma of L gamma of M gamma of N upon gamma of one plus L plus M plus N. अभी मेरा क्वेश्चन क्या था, how you identify the problems on Dirichlet theorem, क्योंकि आइडेंटिफिकेशन सबसे इंपॉर्टेंट है, कैलकुलेशन आप कैसे भी वर्कआउट कर सकते हो। कैसे आइडेंटिफाई करोगे, किसी को आ रहा है? How you identify the problems on Dirichlet theorem?
ओके, फर्स्ट पार्ट क्या है, आप देखो यहाँ पे फंक्शन का फॉर्म क्या है, f of x y z function का फॉर्म क्या है। ओके, ये फंक्शन आपको आप रैंडम फंक्शन के ऊपर तो कैलकुलेट नहीं कर सकते। ओके, फंक्शन का फॉर्म क्या आ रहा है, x raise to some power, y raise to some power, z raise to some power. इसी केस में ही आप डिरिक्लेट थ्योरम का यूज कर सकते हो। मतलब अगर मेरा फंक्शन आता है से under root of, uh, x square plus y square, under root of x square plus y square is not of the type x raise to some power, y raise to some power, z, तो डिरिक्लेट थ्योरम से तो वो सॉल्व होगा ही नहीं। ओके, तो सबसे फर्स्ट कंडीशन क्या है कि जो आपका फंक्शन है वो x raise to some power y raise to some power multiply by z raise to some power इस फॉर्म में ही चाहिए। ओके, फर्स्ट सेकंड कंडीशन क्या है कि आपको कैसे भी करके ये रीजन वहाँ पे क्रिएट करना है, x plus y plus z less equal one, या आप इक्वल टू वन भी बोल सकते हो, but provided x positive, y positive and z positive, उसमें वो बाउंडेड वॉल्यूम वही आता है। ठीक है, फर्स्ट कंडीशन क्या थी, function of the type x raise to some power, y raise to some power, z raise to some power. Second condition, anyhow we have to create an equation x plus y plus z, मतलब इन तीनों वेरिएबल के addition, base variable x plus y plus z, इन तीनों वेरिएबल के एडिशन आपको इक्वल टू वन चाहिए या लेस इक्वल वन चाहिए। लेस देन वन भी वर्क करेगा या इक्वल टू वन भी वर्क करेगा। उसी केस में ट्रिपल इंटीग्रेशन का आंसर क्या आता है, gamma of power plus one, gamma of y की power plus one, gamma of z की power plus one divided by gamma of तीनों के एडिशन प्लस वन। तो ये आपका रिजल्ट था। Okay, now come to the question. बाकी ये रिजल्ट देखने की जरूरत नहीं है, सेम ही लॉजिक है। हाँ, now we cannot apply Dirichlet theorem for this question, क्योंकि यहाँ पे फंक्शन आपका उस फॉर्म में नहीं है। Here my function is under root of x square plus y square, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करना भी पॉसिबल नहीं है। uh, हाँ, ये भी डिरिक्लेट से सॉल्व होगा नहीं, because my function is not of the type x raise to some power, y raise to some power, z raise to some power. But ये फंक्शन या ये क्वेश्चन आपका डिरिक्लेट से सॉल्व हो जाएगा। ओके, करना क्या था आपको, अभी ये अप्रोच आप छोड़ दो, या डिरिक्लेट से ही किया है शायद। हाँ ठीक है, ये एक्चुअली अभी यहाँ तक डिरिक्लेट का ही पार्ट आ रहा है, डायरेक्टली इसके बाद डिरिक्लेट का आप यूज कर सकते हो। ठीक है, हम्म। तो फंक्शन आपका उस फॉर्म में आ रहा है, x raise to some power, y की पावर है ही नहीं तो वो जीरो आप कंसिडर करो, जेड की पावर नहीं तो आप उसको जीरो कंसिडर करो। एक कंडीशन सेटिस्फाई हो रही थी, बट आपकी सेकंड कंडीशन क्या है कि आपको वहाँ पे क्या चाहिए था, x plus y plus z या u plus v plus W equal to one value चाहिए थी, बट आपके पास मतलब जो भी बेस वेरिएबल आप लेते हो उनके एडिशन आपको क्या चाहिए थी, वन चाहिए थी। बट यहाँ पे एक्स स्क्वायर आपका फंक्शन था, but x plus y plus z equal to one ये इक्वेशन गिवन नहीं है। तो आप क्या करो, Using substitution convert this equation x upon a plus y upon b plus z upon c equal to 1, convert this equation into u plus v plus w equal to 1. इसमें आप कन्वर्ट करो, जैसे ही आप उसमें कन्वर्ट करते हो वो ऑटोमेटिक डायरेक्टली से सॉल्व हो जाएगा। तो कन्वर्ट करने के लिए x अपॉन ए की जगह पे आपको चाहिए u, तो put x equal to a u, y upon b की जगह पे आपको चाहिए v, तो put y by b equal to v, z upon c के जगह पे आपको चाहिए w, so put, uh, z equal to c w, फिर dx की वैल्यू, dy की वैल्यू, dz की वैल्यू, uh, फिर इक्वेशन में सारा पुट करो। After simplification you will get this triple integral u square a b c d u d v d w. अभी आप चेक करो आपके पास अभी फंक्शन क्या है, यू स्क्वायर, we का फंक्शन है मतलब v raise to zero, W का फंक्शन है मतलब w रेस टू जीरो, और इन तीनों वेरिएबल की एडिशन भी क्या आ रही है, वन। तो डायरेक्टली कंडीशन अभी सेटिस्फाई हो रही है। Function of the type u raise to some power, v raise to some power, w raise to some power, a b c आप बाहर निकालो वो कांस्टेंट है, एंड तीनों की एडिशन भी क्या है, वन। तो आपका डायरेक्ट आंसर क्या आएगा, so this part is equal to gamma of u की पावर प्लस वन, मतलब gamma of three multiply by gamma of, uh, v की पावर नहीं है तो जीरो प्लस वन, मतलब gamma of one, similarly gamma of one divided by gamma of their addition plus one. वो आंसर आप चेक करो, क्रॉस वेरीफाई करो, वो आंसर आपका यही आएगा, A B C A cube B, uh, B C upon sixty. ठीक है, समझ में आ रहा है ये पार्ट, ये पार्ट समझ में आ रहा है? एंड सेम क्वेश्चन क्या क्या चले एट, एट द एंड आपको, हाँ आपको उसको सिंप्लीफाई, मतलब, मतलब जो रिजल्ट, अ, जल्दी आपको आंसर देगा ना उससे आपको ट्राई करना है। तो आप अदर रिजल्ट तो आपके पास ऑलवेज ओपन है। अभी जो मैं आपको थर्ड मेथड एक्सप्लेन करने वाला हूँ ना, that method is applicable for all, uh, given triple integral, उसमें कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। ठीक है, बट ज़्यादातर ऐसे ट्राई करो कि मतलब डायरेक्टली क्या होता है कि आपको without drawing, uh, without plotting that region also आप डायरेक्टली उसका आंसर लिख सकते हो, और वो फास्ट है, दो लाइंस में आपको वो आंसर दे रहा है। इसलिए, अ, इसलिए अगर वो डायरेक्टलेट से हो रहा है तो अगर आप डायरेक्टलेट से करते हो तो आपका टाइम सेव होगा। अदरवाइज जो आपका थर्ड ऑप्शन है वो ऑलवेज ओपन है, नहीं किसी भी मेथड से सॉल्व हो रहा है तो आप उससे सॉल्व करने वाले हो। ठीक है, एंड ये सेम क्वेश्चन है बट फंक्शन को उन्होंने ऐड किया वाई और जेड से मल्टीप्लाई किया है, बट सेम लॉजिक है, सेम लॉजिक से आप यूज करो मिल जाएगा। सो ये हो गया second part. So with limits का पार्ट हो गया, डिरिक्लेट का पार्ट हो गया। नाउ आवर थर्ड मेथड। ठीक है, मैं किसी एक क्वेश्चन में एक्सप्लेन करता हूँ। अभी थर्ड पार्ट क्या है, अ, अभी आपको डायरेक्टली उस, अ, लिमिट्स कैलकुलेट करने हैं। ओके, आपने डबल में कैसे किया था, आप एक वर्टिकल स्ट्रिप आप लेते हो, फिर उस स्ट्रिप के आप लिमिट्स कैलकुलेट करते हो, ठीक है। स्ट्रिप के जो लिमिट्स है that gives you limits of, uh, either x और y depending on whether you consider vertical strip और हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप, ओके। और फिर आप उसको मूव करते हो, जो मूविंग के लिमिट्स है that gives you the limits of outer integral. Inner integral means strip के limits, outer integral means moving का जो पार्ट आता है उसके लिमिट्स। सेम एक्चुअली लॉजिक आपको ट्रिपल में यूज करना था, ओके। आपको अभी ट्रिपल में इंस्टेड ऑफ वर्टिकल स्ट्रिप आपको क्या कंसिडर करना होगा, ब-, अगर आपको वो लॉजिक सेम यूज करना है तो क्या करना होगा, can anyone tell me this? अगर आपको सपोज लिमिट्स ही कैलकुलेट करने, मतलब स्ट्रिप कंसिडर करके, जैसे डबल में आप वर्टिकल स्ट्रिप या एक स्ट्रिप लेते हो, बट अगर आपको ट्रिपल में उसको सॉल्व करना है, uh, यूजिंग सेम लॉजिक, आपको यहाँ पे एक रॉड लेना होगा, थ्री डायमेंशन रॉड, ठीक है, जिसमें एक्स के लिमिट्स आते हैं, वाई के लिमिट्स आते हैं, जेड के लिमिट्स आते हैं। वो रॉड आपको, uh, उस रीजन में कंसिडर करना होगा। उस रॉड से फिर आपको एक्स के लिमिट समझ में आएँगे, वाई के लिमिट समझ में आएँगे, जेड के लिमिट समझ में आएँगे, ठीक है। और आपको समझ में आ रहा है कि ये डबल में ही डिफिकल्ट होता था, अभी थ्री डायमेंशन पे फिर इसको फिर सेम लॉजिक है, उस रॉड के जो भी लिमिट्स है that gives you, अगर आप वर्टिकल लेते हो पैरेलल टू जेड एक्सिस अगर आप लेते हो तो उसके जो लिमिट्स है that gives you limits of, uh, Z, फिर एक्स वाई प्लेन के ऊपर जो आ रहे हैं that gives you limits of middle, और फिर आप मूविंग का जो पार्ट है उसके, उससे आपको आउटर के समझ में आएँगे। बट वो इमेजिन करना या एक्चुअली उसको ड्रॉ करना भी, अ, इतना ट्रिवियल पार्ट नहीं है। इसलिए आप क्या करते हो, वो रॉड से limits instead of calculating limits by rod, आप क्या करने वाले हो, ट्रिपल को डबल में कन्वर्ट करो, ठीक है, क्योंकि जैसे क्वेश्चन आपका डबल में आ जाता है, डबल में आपके पास पूरी आइडिया है कि उसको सॉल्व कैसे करना है, ठीक है। तो इसके लिए आप क्या करने वाले हो, एक्चुअली, ये कन्वर्ट ट्रिपल इंटू डबल, ये लॉजिक और consider a rod in, uh, given region, ये सेम ही है, इसमें कोई डिफरेंस नहीं है, बट आप वो दो पार्ट में स्प्लिट करते हो, एक ही टाइम पे तीनों के लिमिट्स नहीं कंसिडर कर रहे हो, दो पार्ट में स्प्लिट करते हो, ओके। तो आप इमेजिन करो कि consider a vertical rod in given region, तो अगर आप गिवन रीजन में एक वर्टिकल रॉड लेते हो तो जो रॉड के लिमिट्स है that limits actually gives you limits of Z. और इतना आप हमेशा याद रखो, जब आप, अ, वर्टिकल रॉड लेते हो, मतलब a rod which is parallel to Z axis, उस केस में पहले आपको जेड से ही इंटीग्रेट करना होगा। आपने ये पहले डबल में देखा है, अगर आप पैरेलल टू वाई एक्सिस अगर आप स्ट्रिप लेते हो तो आपको पहले वाई से इंटीग्रेट करना है, अगर आप पैरेलल टू एक्स एक्सिस अगर आप स्ट्रिप लेते हो तो आपको पहले एक्स से इंटीग्रेट करना है। तो जिस एक्सिस को आप पैरेलल लेते हो ना, उसी एक्सिस से आपको पहले इंटीग्रेट कंपलसरी करना पड़ता है, ठीक है। तो in every question of triple integral और इन वॉल्यूम आप हमेशा क्या करने वाले हो, consider one rod which is parallel to Z axis. This implies actually first of all we need to find limits of Z. तो अगर आप एक रॉड इमेजिन करो कि आपने कंसिडर किया तो जेड के लिमिट्स एक्चुअली आपको इस इक्वेशन से मिल जाएँगे।
ठीक है? So x square plus y square equal to z square है, आप सॉल्व करो जेड के लिए, minus under root of x square plus y square to plus under root of x square plus, this actually gives you limits of z. यहाँ पे इन्होंने सिलेंडर से किया है। अ, मैंने आपको बोला कि ये आपको इस मेथड से करना है तो करो, अ, या आप जो वॉल्यूम का पार्ट में एक्सप्लेन करना हो वो एक, वो अब इसके बाद कंसिस्टेंट है, सेम ही लॉजिक से सॉल्व हो जाएगा, तो उससे आपको जेड के लिमिट सॉल्व हो जाएंगे। या एट द एंड यही इसमें कन्वर्ट हो रहा है, क्योंकि आप देखो ना यहाँ पे रो स्क्वायर क्या लिया उन्होंने, x square plus y square, तो रो के वैल्यूज क्या है, minus under root of x square plus y square to plus under root of x square plus y square. तो जेड के लिमिट्स आ गए from minus under root of x square plus y square to plus under root of x square plus y square. तो इस फंक्शन को पहले जेड से इंटीग्रेट करो, जेड से इंटीग्रेट करते तो एक्स एंड वाई आपके कांस्टेंट ही है तो वो बाहर आ जाएंगे, लिमिट्स पुट करो, you will get some function. फिर इसके बाद आपके पास एक डबल इंटीग्रल का ही पार्ट रहेगा, एंड वो डबल इंटीग्रल एक्चुअली आपको आर रीजन के ऊपर सॉल्व करना है। एंड वो आर रीजन हमेशा क्या होता है, projection of the given region on X Y plane. अभी आपका क्वेश्चन ये आएगा कि why I consider always X Y plane, क्योंकि आपका जो रॉड है वो पैरेलल टू जेड एक्सिस है। ओके, आपको प्रोजेक्शन हमेशा अभी मतलब प्रोजेक्शन आप कैसे लेते हो, रॉड का जो ऊपर का पार्ट है उस पार्ट से आपको प्रोजेक्शन लेना है। तो अगर आप, आ, अब मतलब रॉड अगर आप पैरेलल टू जेड एक्सिस लेते हो ना, तो प्रोजेक्शन लेते समय आपको जेड एक्सिस से लेना होगा। ओके, और जब भी आप जेड एक्सिस से प्रोजेक्शन लेते हो आपको एक्स वाई प्लेन के ऊपर ही उसकी इमेज मिल जाएगी। इसलिए जो आपका रीजन आर आता है, डबल इंटीग्रल का जो रीजन आर आता है, that region R is actually projection of given region on X Y plane. ठीक है, तो ये रीजन आप एक तो डायग्राम से कैलकुलेट कर सकते हो। ओके, मतलब डायग्राम ड्रॉ करो, ऊपर से इमेजिन करो कि उसकी इमेज क्या मिल जाएगी आपको नीचे एक्स वाई प्लेन के। अभी यहाँ पे क्या मिल जाएगी, दिखाई दे रहा है एक्स वाई प्लेन पे क्या मिल जाएगी, सॉरी इस केस में लिमिट्स एक्चुअली आपके क्या आएंगे, आप या इसमें इमेजिन करो, आ, ये अगर मैंने रॉड लिया ना तो लोअर जो एंड है, लोअर एंड आई थिंक, अ, कोन के ऊपर आ रहा है, तो लोअर एंड पे आपको मिलेगा z equal to, uh, under root of x square plus y square, क्योंकि इन्होंने कट किया था, वो मैंने देखा नहीं, इन्होंने कट किया है। बट जो आपका अपर एंड है वो z equal to one plane के ऊपर आता है, वर्टिकल रॉड। तो your limits are from under root of x square plus y square to one. ठीक है, ये कुछ केसेस में आपको थोड़ा डायग्राम से भी जाना होगा, हमेशा तो ट्रिक वर्क नहीं करेगी। इन्होंने निगेटिव पार्ट लिया ही नहीं है, निगेटिव पार्ट नीचे आता है आपका। ठीक है, मुझे लगा ये पूरा कोन है, पूरा कोन होता तो आपके अभी लिमिट्स करेक्ट आते हैं, अगर नीचे भी क्योंकि कोन ये होता है, ये पूरा कोन ऐसे आता है। ठीक है, तो अगर नीचे का भी पार्ट कंसिडर किया होता then your limits are correct from minus under root of x square plus y square to plus under root of x square plus y square, क्योंकि यहाँ पे उन्होंने दिया था z is positive, means you have to consider above x axis, तो यहाँ पे below under root of x square plus y square और above z equal to one, ये जेड के लिमिट्स आएंगे। Then convert triple into double, double आपका आर के ऊपर सॉल्व करना है, तो इसका प्रोजेक्शन आप देखो, यहाँ से आप चाहो तो एक टॉर्च इमेजिन करो, इस पार्ट से तो आपको यहाँ पे एक सर्कल मिल जाएगा एक्स वाई प्लेन के ऊपर, तो बस वो सर्कल कैलकुलेट करो। तो वो सर्कल क्या आएगा, इस पॉइंट पे जेड इक्वल टू वन था तो जेड इक्वल टू वन इस इक्वेशन में पुट करो, you will get x square plus y square equal to one, so that is your circle. फिर उस सर्कल के ऊपर आप सॉल्व करो। अब इस सर्कल का पार्ट है, इतना याद रखो, if given region is part of circle solve by polar coordinate system only, क्योंकि वो सबसे फास्ट अप्रोच होता है सॉल्व करने का। ओके, कार्टेशियन से सर्कल हो जाते हैं, तो उसके बाद पोलर से आप सॉल्व करो, ये सेम लिमिट्स आते हैं, टोटल सर्कल है तो आर वैरी होगा zero to one, theta vary होगा जीरो टू टू पाई, और ये आपके जेड के लिमिट, जेड वैरी होगा under root of x square plus y square to one, and solve करो, आपको आंसर मिल जाएगा, your answer is pi by six. ठीक है, ये डिरिक्लेट का ये, इसमें क्या करो, इंटीग्रल को सेपरेट आउट करो, x square y square plus y square z square plus x square z square, और तीनों का अलग अलग सॉल्व करो। एक्चुअली तीनों का सेम ही आता है, सो एट देन आपको बस थ्री टाइम्स करना है। ये क्वेश्चन था। एक्चुअली ट्रिपल के और भी बहुत सारे क्वेश्चन है, ठीक है, बट अभी जितना इंपॉर्टेंट है वो हमने कवर किया। अभी तक तो कुछ डाउट्स है तो बोलो, क्योंकि वॉल्यूम का विद इन टेन मिनट्स ही हो जाएगा। इस पीपीटी में या इस पीडीएफ में कुछ डाउट्स है क्या? कुछ डाउट्स? हाँ हाँ हाँ, नीचे एक मिनट, अभी मैं फिर से एक बार एक्सप्लेन करता हूँ। So just focus one more time. अभी फर्स्ट मेथड आपकी क्या थी, with limits triple integral. Second method आपकी क्या थी, डिरिक्लेट कंडीशन। मैंने कंडीशंस आपको एक्सप्लेन किया, फंक्शन का एक स्पेसिफिक फॉर्म चाहिए और anyhow we have to create u plus v plus w equal to one, तब जाके डिरिक्लेट वर्क होता है। Now third part, now this third method is actually applicable for all given triple integral, there is no restriction. तो यही सेम लॉजिक मैं यूज करने वाला हूँ अभी वॉल्यूम के क्वेश्चन के ऊपर, ठीक है। आ, हम्म, तो अभी मेथड क्या है, आप पहले, आपको पहले क्या करना है, consider a rod in given region which is parallel to Z axis. तो अगर आप जेड एक्सिस को पैरेलल एक रॉड गिवन रीजन में लेते हो, ओके, तो आ, आपकी जो मतलब पहले आपको हमेशा किससे इंटीग्रेट करना होगा, जेड से इंटीग्रेट करना होगा, ये उस, इसके पीछे आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप इमेजिन करो कि आपने इस गिवन रीजन में, अभी आप रीजन मैंने ड्रॉ किया ऐसा आप एज्यूम करो, इस गिवन रीजन में मुझे एक वर्टिकल, एक रॉड कंसिडर करना है। जो रॉड का लोअर एंड है, लोअर एंड आपका इस कोन के ऊपर ही आएगा, करेक्ट है।
सी पहले आपको कोन का इक्वेशन समझ में आना चाहिए। Z square equal to x square plus y square, ये टोटल ये कोन होता है, ऊपर का पार्ट और नीचे का part. This is actually z square equal to x square plus y square, but उन्होंने ब्रैकेट में ये दिया था जेड इज पॉजिटिव, मतलब जो निगेटिव पार्ट है वो आपको कंसिडर नहीं करना, तो ये डायग्राम स्किप करनी है, बस ऊपर का पार्ट कंसिडर करना है, ठीक है। हाँ, तो इस रीजन में एक वर्टिकल रॉड कंसिडर करो, उसका जो लोअर एंड है वो कहाँ पे आएगा, कोन के ऊपर आएगा, और इस कोन के ऊपर जेड की वैल्यू क्या है, x square plus y square, z equal to under root of x square plus y square. इसलिए जेड का जो लोअर लिमिट होगा वो under root of x square plus y square. Now जो अपर एंड है वो z equal to one plane पे ऊपर आएगा, या आपका z equal to one plane था, ठीक है, इसलिए अपर एंड आपका आप वो कोन पे नहीं आता, क्योंकि कोन का पार्ट मतलब वो साइड में ही था, ओके, कोन में आपको पता है कि मिडल का पार्ट वो वैकेंट है, उसमें कुछ नहीं है, तो इसलिए जो अपर एंड है रॉड का वो प्लेन के ऊपर आएगा, ना कि कोन के ऊपर आएगा। वो कौन से प्लेन के ऊपर आएगा, z equal to one के ऊपर, इसलिए जेड के लिमिट्स क्या आएँगे, under root of x square plus y square to z equal to one. This are actually the limits of z, यही दिया है यहाँ पे। समझ में आ रहा है, जेड के लिमिट समझ में आ रहे हैं कि नहीं? अभी नहीं भी आ रहा है ना तो भी वॉल्यूम में ये यही पार्ट तो रिपीट करना है मुझे, तो और अच्छे से वो क्लियरली समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो अभी के लिए ट्रिपल का इतना ठीक है। नाउ कम टू दी,
क्वेश्चन में हमने वो मेथड को यूज नहीं किया तो भी चलेगा ना सिलेंड्रिकल पोलर भी
हाँ चलेगा चलेगा से, हाँ हाँ सिलेंड्रिकल ना, नहीं नहीं
तो आपके मेथड से ही होगा।
हाँ, and actually cylindrical polar coordinates का यूज़ है ही नहीं। वो एक्चुअली क्या है वो मतलब अभी जो आपने एक्सप्लेन किया ना उसको बस उन्होंने एडजस्ट किया, तो ऐसे ज़रूरत है ही नहीं कि आपको, क्योंकि क्या करना होगा फिर एक और रीजन आपका ऐड हो जाता है। अगर आप सिलेंडर को, को स्किप करते हो तो आपके पास अभी दो ही रीजन है, क्या है, एक तो स्पीयर और second ellipsoid. So it's better to remember for both this region, क्योंकि सेम आपने डबल के लिए भी किया था, एलिप्स और सर्कल। तो बेटर वे क्या कि इन दोनों रीजन में आप रहो, क्योंकि इन दोनों रीजन से सारे के सारे क्वेश्चन आपके सॉल्व हो जाएँगे। सिलेंड्रिकल को ऐड करने की कोई जरूरत नहीं है। ये क्वेश्चन आप ट्राई करो, अभी जो मैंने एक्सप्लेन किया था या वॉल्यूम का जो पार्ट है उस मेथड से आपको सेम ही आंसर मिलेगा। हाँ, okay, now come to volume.
ठीक है, अभी इसमें मैंने वो एक्चुअली पूरा पार्ट एक्सप्लेन किया था कि why actually double and triple से आपको एरिया वॉल्यूम वो सारा पार्ट कैलकुलेट करना है। ठीक है, मैं क्विकली एक्सप्लेन करता हूँ। अगर आप एक सिंगल इंटीग्रल लेते हो, okay, single integral for this function f of x equal to x, okay, और मैं बाउंडेड कर रहा हूँ part from x equal to zero to x equal to one. So consider a single integral from x equal to zero to x equal to one. ये अगर आप सॉल्व करते हो आपका आंसर यहाँ पे आ रहा है वन बाय टू। ओके, तो ये एक्चुअली वन बाय टू आपको क्या दे रहा है, area under the curve f of x equal to x. तो इसका मतलब क्या हो गया कि सिंगल इंटीग्रल, ये मैंने प्रूफ ज्योमेट्रिकल दिया है, इसका मैथमेटिकल प्रूफ आपको अंडरस्टैंडिंग के लिए टाइम जाएगा, ओके, इसलिए वो स्किप किया। So, uh, this actually gives you, um, it means single integral of f of x always gives you area under the curve. ये हो गया आपका उसका मीनिंग। ओके, अभी मैं क्या कर रहा हूँ, एक प्रोजेक्शन यहाँ से कंसिडर कर रहा हूँ। आप चाहो तो यहाँ पे एक टॉर्च रखो और उसका प्रोजेक्शन कंसिडर करो। इसका अगर आपने प्रोजेक्शन लिया तो यह आपको मिल जाएगा, यहाँ पे मैंने जो रेड से ड्रॉ किया है ये लेंथ आपको मिल जाएगी, ठीक है। और, अ, उसकी जो लेंथ है, ओके, वो आपको कैसे कैलकुलेट करनी है, मतलब प्रोजेक्शन का जो पार्ट आपको मिलता है, ओके, अ, उसकी लेंथ, उसका एरिया या उसका वॉल्यूम, ओके, प्रोजेक्शन का, क्योंकि वो भारी हो जाएगा। अगर सिंगल इंटीग्रल है तो प्रोजेक्शन आपको मिल जाएगा लेंथ, डबल इंटीग्रल है तो प्रोजेक्शन आपको मिल जाएगा एरिया, ट्रिपल इंटीग्रल है तो प्रोजेक्शन से आपको मिल जाएगा वॉल्यूम। वो कैसे कैलकुलेट करना है, तो वो कैलकुलेट करते समय आप हमेशा क्या करो, फंक्शन को वन पुट करो। तो इस क्वेश्चन में अगर मैं फंक्शन को वन पुट करता हूँ और फिर से सॉल्व करता हूँ तो आंसर मेरा क्या आ रहा है, वन। एंड आप क्रॉस वेरीफाई करो, ये जो प्रोजेक्शन यहाँ पे मिल रहा था उसकी लेंथ भी क्या थी, one. Okay, so this actually implies, आप अभी टू डायमेंशन में थे, सिंगल इंटीग्रल अगर आपने सॉल्व किया था मीन्स आप टू डायमेंशन में, uh, थे पहले, uh, क्योंकि वो एरिया आपको दे रहा था। जब आपको टू डायमेंशन से फर्स्ट या वन डायमेंशन पे आना है, आप क्या करते हो, प्रोजेक्शन लेते हो, ओके, और प्रोजेक्शन के बाद हमेशा आपके डायमेंशन क्या हो जाते हैं, रिड्यूस हो जाते हैं। तो जो भी करस्पॉन्डिंग क्वांटिटी आपको मिल जाएगी वो, वो वन डायमेंशन में मिलती है, ओके। एंड सेम मैथमेटिकली कैसे वर्कआउट करना है, इसको मैथमेटिकली सॉल्व करने के लिए आप क्या करो, फंक्शन की जगह पे वन रखो। तो अगर आप फंक्शन को वन रखते हो तो ऑटोमेटिक आपका आंसर क्या आ जाएगा, प्रोजेक्शन का जो पार्ट है वो आपका उससे सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। नहीं भी समझ में आ रहा तो आप एक और बार डबल का एग्जाम्पल देखो। So now consider a function x square plus y square, okay. तो x square z equal to x square plus y square actually gives you paraboloid, okay. Paraboloid cone, equation अलग अलग है, ओके। कोन का आता तो जेड स्क्वायर आता है, z square equal to, uh, x square plus y square. Paraboloid आता तो z equal to x square plus y square. तो ये आपका पैराबोलाइड है, यहाँ पे मैंने ड्रॉ भी किया, ओके। इसमें भी मैं बाउंडेड पार्ट रखता हूँ from zero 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 point to, uh, zero zero two point, in between का ही पार्ट कंसिडर करो। तो इस रीजन के लिए अगर मैं डबल इंटीग्रल सॉल्व करता हूँ, ओके, uh, मैंने पोलर से किया actually, r vary from zero to, क्योंकि इसकी इमेज मैंने ली थी सेम लॉजिक से, तो वो कैलकुलेशन पार्ट में स्किप कर रहा हूँ, uh, क्योंकि इसकी प्रोजेक्शन इसका क्या आने वाला है, यहाँ पे एक सर्कल आने वाला है, तो उस सर्कल के लिमिट्स क्या आएंगे, r vary from zero to two, है ना। रेडियस टू ही क्यों आएगी, क्योंकि जीरो जीरो टू पॉइंट पे आ, ये जो लेंथ है this is actually circle of radius two, है ना, तो इसका प्रोजेक्शन नीचे जाते समय लेंथ वही रहेगी। तो r vary from zero to two, circle है तो theta vary from zero to two pi, x की जगह पे आर कॉस थीटा, वाई की जगह पे r sine theta, x square y square की वैल्यू आएगी r square, d x d y को रिप्लेस करो r d r d theta. So if I solve this I will get eight pi. So ये एट पाई आपका आंसर आ रहा है। This eight pi is actually volume bounded by this paraboloid in between the point zero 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 and zero zero two, ठीक है। बट मुझे क्या करना था, मुझे ये वॉल्यूम कैलकुलेट नहीं करना है, जो प्रोजेक्शन यहाँ पे मिल रहा है, जो सर्कल जो मुझे मिल रहा था x square plus y square equal to two, okay, उसका मुझे एरिया कैलकुलेट करना है। तो मेरा क्वेश्चन क्या है, find the area of the projection, ठीक है। तो वो अगर आपको कैलकुलेट करना तो आपको क्या करना होगा, फंक्शन को इक्वल टू वन पुट करना होगा। So just put f of x y equal to one, तो जो आपका फंक्शन था x square plus y square, उसकी जगह पे आप वन रखो एंड फिर सॉल्व करो, आपको यहाँ पे आंसर वो क्या दे रहा है, फोर पाई। आप क्रॉस वेरीफाई भी करो, ये जो सर्कल था उसका एरिया क्या था, pi r square, but r की वैल्यू क्या है, टू, तो आपका आंसर क्या आएगा, पाई फोर, मीन्स फोर पाई, ठीक है। तो यही सेम लॉजिक एक्चुअली यूज करके मैं ट्रिपल का पार्ट कंसिडर करने वाला हूँ, ठीक है। हाँ, अभी यहाँ पे मैंने डायग्राम आपको नहीं दिया क्योंकि फोर डायमेंशन के डायग्राम ड्रॉ करना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो बस मैंने एक्सप्लेनेशन दिया है कि triple integral of a function d x d y d z actually gives you the volume in four dimension, ठीक है। ये आपका ऑब्वियस गेस था, बट मैं फंक्शन को अगर वन रखता हूँ so actually it gives you volume in previous dimension, means in three dimension. तो इसलिए triple integral d x d y d z ये एक्चुअली आपका क्या बन गया, अभी फॉर्मूला बन गया to find volume of the given projection, ठीक है। So this are only the formulas d x d y d z, ठीक है, इन स्फेरिकल पोलर सिस्टम। तो आपको पता है कि स्फेरिकल पोलर सिस्टम में d x d y d z replace होता है r square sine theta d r d theta d phi. Don't change, don't confuse between theta and phi, इसको चेंज मत करो। यहाँ पे गलती से फाई भी लिखा, the whole answer is wrong. Okay, and now cylindrical polar coordinates, इसको मैंने बोला है कि आप चाहो तो स्किप करो। And third part is okay, and third part is mass. Okay, आपको ये uh, शायद रिजल्ट पता ही है कि mass upon density actually gives you volume. तो कभी-कभी आपको ऐसा भी क्वेश्चन आएगा कि find mass of the गिवन रीजन, ठीक है, या जो भी गिवन पार्ट है वो। तो मास कैलकुलेट करते समय मास इक्वल टू बस आपको करना क्या है, रो से मल्टीप्लाई करो, where rho is the density, वो गिवन होगा क्वेश्चन में, ठीक है। तो जब जब भी आपको मास कैलकुलेट करना है, आप एक्चुअली वॉल्यूम ही कैलकुलेट करो, उस वॉल्यूम को डेंसिटी से मल्टीप्लाई करो, okay, it gives you mass for the given question. तो इसलिए इस, इसमें ज़्यादा आपको कन्फ्यूजन नहीं होना, ये बस फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। ओके, तो अभी जो मैं मैंने एक्सप्लेन किया था वही पार्ट यहाँ पे कि ट्रिपल को एक्चुअली सॉल्व कैसे करना है, ये एक्चुअली इन जनरल मेथड है, सारे स्टेप्स यहाँ पे दिए थे मैंने। ओके, ठीक है, वॉल्यूम में इन जनरल भी आप ले सकते हो। कन्वर्ट ट्रिपल इंटू डबल, उसके लिए आपको पहले जेड के लिमिट्स कंसिडर करने हैं। मैं आपको फिर से वही बोल रहा हूँ कि मैंने जेड के लिमिट्स क्यों कंसिडर मैं कर रहा हूँ, क्योंकि हमेशा मैं क्या करने वाला हूँ, I always consider a rod parallel to z axis in given region, that's why I, I always integrate first with respect to dz. At the end ये आपकी चॉइस है, ओके, आप चाहो तो वाई से करो, आप चाहो तो एक्स से करो, बट ज़्यादातर क्वेश्चन का जो फॉर्म रहता है वो जेड के लिमिट्स के लिए ही रहता है। आपने देखा भी है वॉल्यूम के सारे क्वेश्चन में जेड के लिमिट्स गिवन थे, इसलिए वो जो फॉर्म रहता है वो जेड के लिमिट्स में ही रहता है, इसलिए बाय डिफॉल्ट आप चाहो तो जेड के लिमिट्स ही कंसिडर करो। तो जेड के लिमिट्स कैलकुलेट करो, पहले जेड से इंटीग्रेट करो, you will get a double integral over R of some function g of x y d x d y. सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या कि ये आर रीजन क्या होता है, this R actually the projection of given surface on x y plane. Okay, ये ऑलमोस्ट अभी आपको प्रीवियस क्वेश्चन से थोड़ा बहुत समझ में आ जाएगा। So where R is always the projection of given surface on x y plane, ठीक है। अभी ये आर कैलकुलेट कैसे करना है उसके लिए दो रिजल्ट है। सबसे पहले क्या डायग्राम देखो, डायग्राम से कैलकुलेट करो कि आर रीजन क्या है, ओके। बट ये सबको तो पॉसिबल नहीं होगा क्योंकि कुछ स्टूडेंट को डायग्रामेटिकली जाना डिफिकल्ट ही लगता है, ओके। सपोज आपको डायग्रामेटिकली नहीं जाना है तो आप एक मैथमेटिकल ट्रिक क्या है, आप, आप क्या करो, just try to find an equation which is free from z. मतलब क्या करो, कैसे भी करके एक्स और वाई का एक इक्वेशन जनरेट करो, वो 99% वो क्या होगा आपका projection of projection on x y surface या एक्स वाई प्लेन ही होगा, ठीक है। तो सेकंड अप्रोच क्या है, just try to find an equation which is free from z, मतलब जेड को एलिमिनेट करके एक्स एंड वाई का एक इक्वेशन कैलकुलेट करो, वही आपका रीजन आर होगा, और फिर उस आर रीजन पे आप सॉल्व करो, okay, you will get the value for given triple integral, ठीक है। तो ये फॉर एग्जांपल एक क्वेश्चन आप कंसिडर करो, x square plus y square equal to four. अभी थ्री डायमेंशन में एक सर्कल का इक्वेशन एक्चुअली बन जाता है सिलेंडर, तो x square plus y square equal to four actually cylinder जो यहाँ पे मैंने ड्रॉ भी किया। ये सारे डायग्राम मैंने जियोजेब्रा से भी, जियोजेब्रा से ही ड्रॉ किया एक्चुअली। तो आप एक बार ये ऐप ट्राई करो, जियोजेब्रा थ्री डी ऐसा कुछ तो है। And the plane y plus z equal to four and z equal to zero. तो एक सिलेंडर है, उसको कट करो z equal to zero and z equal to four minus y plane से, तो इन बिटवीन जो भी पार्ट मिलेगा उसका आपको वॉल्यूम कैलकुलेट करना है, ठीक है। आ, तो ये वॉल्यूम आप अभी कैलकुलेट कर रहे हो, ये था विद डायग्राम। अगर आपको विदाउट डायग्राम जाना है तो बस क्या करो, क्वेश्चन से जेड के लिमिट्स कैलकुलेट करो, ठीक है। तो यहाँ पे जेड के दोनों लिमिट्स आपको पता है one is zero second is four minus y ठीक है? तो यार z vary from zero to four minus y तो अभी आपका एक क्वेश्चन क्या आ जाएगा? कि अगर मुझे डायग्राम से नहीं जाना है तो ये लिमिट्स आपके रिवर्स भी हो जाएँगे। In some case you may consider z from four minus y to zero या बाय मिस्टेक अगर आप z equal to four minus y to zero भी आप लेते हो तो लास्ट में क्या होने वाला है? आपको भी पता है लास्ट में क्या होगा कि आपका वॉल्यूम जो आने वाला है वो निगेटिव आएगा। एंड आपको पहले पता है कि वॉल्यूम इज़ ऑलवेज पॉजिटिव तो ऐसे केस में लिमिट्स अगर रिवर्स भी हो जाते तो रहने दो। लास्ट में वॉल्यूम आपका निगेटिव आता है लास्ट में बस एक स्टेटमेंट ऐड करो। Since the volume is positive therefore the volume equal to magnitude of या modulus of the given answer तो इसलिए ऐसा कंपलसरी नहीं कि आपको डायग्राम ड्रॉ ही करनी है। आप डायरेक्टली क्वेश्चन से जेड के लिमिट्स कैलकुलेट करो रैंडम ऑर्डर कंसिडर करो convert triple into double okay solve करो पॉजिटिव आंसर आता आता है तो well and good okay negative आता है तो उसको पॉजिटिव में लिखो, ठीक है? तो जेड के लिमिट से मैंने ट्रिपल को डबल में कन्वर्ट किया। नाउ दिस आर ये आर आपका क्या आता है? A region I can say a projection of given surface on X Y plane तो एक तो डायग्राम से ड्रॉ करो, या नहीं जाना तो क्वेश्चन में देखो। इस क्वेश्चन में कैसे भी करके आपको ऐसा ऐसा एक इक्वेशन कैलकुलेट करना है जिसमें जेड का टर्म आपको नहीं चाहिए। और find an equation which is free from z तो वो तो गिवन ही था। कुछ ज़्यादातर क्वेश्चन में गिवन ही रहता है। सो, आपके पास वो directly equation x square plus y square equal to four this is an equation which is free from z तो ये आर रीजन आपका क्या है? सर्कल अभी जब भी आप ये आर रीजन बोलते हो हमेशा याद रखो आप आते हो टू डायमेंशन के ऊपर। तो अभी कोई भी चीज़ें आपको थ्री डायमेंशन में इमेजिन नहीं करनी है। तो जब भी आप आर बोलते हो तो now we are in two dimension तो यहाँ पे आर रीजन आपका क्या x square plus y square equal to four so this is actually a circle so given volume को इस सर्कल के ऊपर सॉल्व करो। एक रेडियल स्ट्रिप आप कंसिडर करो, उसके लिमिट से zero to two okay total circle को कवर करने के लिए थीटा आपका वैरी होगा ज़ीरो टू टू पाई ठीक है? ये same substitution x equal to this y equal to this x square plus y square equal to r square solve करो। आपको आंसर मिल जाएगा। अभी इसमें आ, मैंने आपको ग्रुप पे भी दिया था। आप क्या करो जो डेफिनेट इंटीग्रल है डेफिनेट इंटीग्रल मतलब आप देखो ये दोनों लिमिट्स कांस्टेंट है ज़ीरो टू टू ऐसे जो लिमिट्स है ना ये लिमिट्स सर यहाँ पे नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे एक और वेरिएबल आ रहा है साइन थीटा ठीक है? बट डेफिनेट मतलब विदाउट वेरिएबल यहाँ पे साइन थीटा वेरिएबल है इसलिए यहाँ पे कैल्सी का यूज़ नहीं होगा। बट जिसमें आपको पता है कि इसका आंसर कंफर्म एक कांस्टेंट आने वाला है या two by three four by three ऐसा एक कांस्टेंट आने वाला है वो सारे इंटीग्रल आप कैल्सी से भी वेरीफाई कर सकते हो। तो साइंटिफिक कैलकुलेटर अगर ऑनलाइन एग्जाम है तो आपको आप कंपलसरी यूज़ कर सकते हो बट अगर ऑनलाइन एग्जाम नहीं आती है या थ्योरी का भी पार्ट आता है तो उसमें भी आप क्रॉस वेरिफिकेशन के लिए कैल्सी का यूज़ कर सकते हो। तो ये सारे इंटीग्रल आप कैल्सी से एक बार वेरीफाई करो कि एक्चुअली वो कैल्सी में भी आपको सेम आंसर दे रहा है कि नहीं। जैसे कि ये last integral zero to two pi eight minus eight by three sine theta d theta इसका आंसर आ रहा है सिक्सटीन पाई आप मैन्युअली तो आपको आना ही चाहिए, वो तो मेन पार्ट है ही, बट एक बार कैल्सी में भी ट्राई करो कि whether it gives you the answer sixteen pi और नॉट. ओके, ये आपको मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये आ, सारे क्वेश्चन का आंसर एक नंबर में आने वाला है, तो आपको कहीं पे ना कहीं पे वो वेरीफाई करना होगा। तो अगर आप कैल्सी से वेरीफाई करते हो तो उसमें मिस्टेक होने के चांसेस जीरो रहेंगे फिर, ठीक है। तो इसके आगे सारे क्वेश्चन वैसे ही है, जेड के लिमिट्स एक दोनों गिवन है, रैंडम ऑर्डर ले लो, ऐसा कंपलसरी नहीं कि कौन सा लोअर है कौन सा अपर है, आप रैंडमली सिलेक्ट करो, रिवर्स भी हो जाता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। फिर उसके बाद आर रीजन आपका क्या आता है, तो आर रीजन कैलकुलेट करने के लिए मुझे इन दोनों इक्वेशन से जेड को रिमूव करना होगा। तो L H S R equal, therefore R H S R equal, तो इस इक्वेशन से आपका जेड रिमूव हो जाएगा, ठीक है। फिर इन दोनों को सॉल्व करो, taking square cancelling, you will get x square plus y square equal to one. तो आपका आर रीजन था सर्कल, सर्कल पे सॉल्व करो, सेम लॉजिक, आंसर आपको मिल जाएगा। Same this question three, same this question four, Z के लिमिट से ट्रिपल को डबल में कन्वर्ट करो एंड रीजन आर पे सॉल्व करो, डायग्राम की जरूरत नहीं है। Same this question three four, same यहाँ पे जेड के दो लिमिट्स है, plus under root of two a x minus under root of two a x, okay, only calculation का पार्ट है। हाँ, ये इस क्वेश्चन में आप ज़्यादातर मिस्टेक करते हो, तो बस ये आ, मतलब रीजन का पार्ट। यहाँ पे जो आपका रीजन आर आ रहा है वो रीजन आर एक्चुअली आपका क्या है, x square plus y square equal to two a x, it is actually a circle, okay, which centred at a comma zero. आप इसको सॉल्व करो, टू एक्स को लेफ्ट साइड में शिफ्ट करो, will get x minus a whole square plus y square equal to a square. तो एक्चुअली आपका क्या एक सर्कल है, ठीक है। तो ये सर्कल यहाँ पे मैंने ड्रॉ किया, this is your circle centred at a comma zero. इस सर्कल में अगर आप रेडियल स्ट्रिप लेते हो तो यहाँ पे स्ट्रिप के लिमिट्स वेरिएबल फॉर्म में आएँगे। जो आपका लोअर लिमिट है वो जीरो तो आ रहा है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, बट जो अपर एंड है वो इस सर्कल के ऊपर आ रहा है। तो आपको पहले क्या करना होगा, इस सर्कल के ऊपर आपको आर की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। वो कैसे, एक्स की जगह पे आर कॉस थीटा पुट करो, वाई की जगह पे आर साइन थीटा पुट करो, एल एच एस की वैल्यू आ जाएगी आपकी आर स्क्वायर. फिर आगे क्या था, two a x, two a as it is, x की वैल्यू क्या आर कॉस थीटा, इन दोनों को सॉल्व करो आर के लिए, ओके, तो आर आर आपका कैंसिल होगा and you will get r equal to two a cos theta. It means इस सर्कल के ऊपर आप कोई भी पॉइंट कंसिडर करो, उस पॉइंट पे आर की वैल्यू आपकी क्या आती है, two a cos theta. Therefore your limits are from zero to two a cos theta. ऐसे क्वेश्चन में थोड़ा केयरफुली रहना है, ठीक है। एंड थीटा, थीटा इसको कवर करने के लिए यहाँ से आपको स्टार्ट करना होगा, है ना। यहाँ से आप स्टार्ट करो, इस, इस यहाँ पे एंगल आपका माइनस पाई बाय टू है, फिर यहाँ से आप यहाँ तक आ जाओगे, your angle is plus pi by two. So theta vary from minus pi by two to plus pi by two. Okay, ये जनरली आता है, ऐसे टाइप के सर्कल आपको आने वाले हैं, centred at zero comma a minus a comma zero, ऐसे touches x axis touches y axis.
ठीक है, फिर इसको सॉल्व करके अब आंसर मिल जाएगा। हाँ, यही एक ऐसा क्वेश्चन था जहाँ जिसमें आ, आपको रीजन आर सर्कल तो मिल रहा है ओके तो अगर यहाँ पे मैं या ठीक है इन डिटेल में एक्सप्लेन करता हूँ। ये क्वेश्चन है भी असाइनमेंट के इसमें। तो x square plus z square equal to a square equal to a square या यहाँ से जेड के दो लिमिट्स आपको मिल जाएँगे, ठीक है? Z equal to minus under root of a square minus x square to z equal to plus under root of a square minus x square put करो सॉल्व करो विल गेट दिस तो यहाँ तक आपका हो गया ट्रिपल का डबल में convert now we have to solve this part over region R तो आपका रीजन आर यहाँ पे क्या गिवन है? X square plus y square equal to a square means a circle ठीक है? यही एक ऐसा क्वेश्चन है कॉम्बिनेशन ऑफ़ टू सिलेंडर जिसमें रीजन आपका सर्कल आ रहा है बट फिर भी मैं पोलर से सॉल्व नहीं कर रहा हूँ। ओके इसका रीजन ये था, आप चाहो तो पोलर से एक बार ट्राई करो, वो इंटीग्रेशन डिफिकल्ट हो जाता है। ओके या किसी को सॉल्व होता है तो वेल एंड गुड मुझे भी आंसर आप फॉरवर्ड करो। बट वो इंटीग्रेशन एक स्टेज के बाद डिफिकल्ट हो रहा था, इसलिए मैंने वो स्किप किया। ओके और स्किप इसलिए भी किया था क्योंकि कार्टेशियन से सिंपल हो रहा था। तो यही एक ऐसा क्वेश्चन है कि जो पोलर से डिफिकल्ट हो रहा है जस्ट बिकॉज़ ऑफ़ दैट मैं इसको कार्टेशियन से सॉल्व कर रहा हूँ, और कोई रीजन नहीं है। ओके तो आपका पहला अप्रोच पोलर से ही था, इसी भी क्वेश्चन इस क्वेश्चन में भी आपको पहले पोलर से ही ट्राई करना था बट आगे जाकर आपको समझ में आ रहा है कि चलो ये पोलर से ज़्यादा डिफिकल्ट हो रहा है, इसलिए आप इमीडिएटली स्विच करो और कार्टेशियन से सॉल्व करो। इसलिए यही एक ऐसा क्वेश्चन है जिसमें सर्कल था बट फिर भी मैं इसमें वर्टिकल स्ट्रिप ले रहा हूँ ओके फिर y के लिमिट्स कैलकुलेट कर रहा हूँ at bottom y equal to minus at bottom y equal to plus. Now to cover this whole circle I have to move the strip from left to right where at left you will get x is equal to minus a at right you will get x is equal to a. और फिर इस सबका यूज़ करके मुझे ये इंटीग्रल मिल रहा है, ठीक है? Volume equal to minus a to a y equal to minus two plus two under root of a square minus x square divide d x. अभी आप देखो इसका सिंप्लीफिकेशन इजी आ रहा है, four times x vary from minus a to a, a square minus x square का डी एक्स। या भी इसको आप सॉल्व करो, your answer is sixteen a cube by three. Okay, ये पोलर से डिफिकल्ट हो रहा था इसलिए ही मैंने कार्टेशियन से किया है, अदरवाइज आपको आपका पहला अप्रोच पोलर ही था और आपको पोलर से ही सॉल्व करना है जब भी आपका रीजन सर्कल का पार्ट आता है। अभी इसमें जेड के लिमिट्स कैलकुलेट करके ये रीजन आ रहा था, बट इस क्वेश्चन में जो रीजन आर है वो एक्चुअली क्या है, intersection of this two parabolas, y square equal to x and x square equal to y. Now this region is not a part of circle. अभी तक के सारे क्वेश्चन में आपका रीजन पार्ट ऑफ सर्कल था, इसलिए ही आप पोलर से जाते हो। Now this region is not part of circle means you cannot solve this question by using polar coordinate system. कर सकते हो बट उसके लिए वो वैल्यू जो भी आते हैं ना आर एन थीटा के वो कॉम्प्लिकेटेड आते हैं। ओके, इसलिए हमने प्रॉपर डिवाइड करके रखा कि सर्कल का रीजन है तो ही सर्कल पोलर कोऑर्डिनेट से सॉल्व करो, रीजन अगर सर्कल का नहीं है तो आपको कार्टेशियन से सॉल्व करना है। तो इस रीजन में आ, मतलब ये डबल इंटीग्रल सॉल्व करते समय मुझे वर्टिकल स्ट्रिप लेकर उसके लिमिट्स कैलकुलेट करके फिर आगे सॉल्व करना था, ये था, because this region is not part of circle. Okay, I think यही लास्ट क्वेश्चन है। ओके, सो यहाँ तक बोलो कुछ डाउट्स है तो। मैं असाइनमेंट का पार्ट ओपन कर रहा हूँ, तब तक पार्ट नहीं समझ में आ रहा, आप मुझे बोलो। आवाज़ आ रही है ना सबको? ओके हाँ। अभी बोलो इसमें क्या क्या डाउट्स थे? यही है ना? हाँ ठीक है। आ, शायद ये इनिशियल क्वेश्चन तो हो रहे। हाँ so your function is of the type phi of x psi of y z, then which of the following is correct? Okay अभी यहाँ पे डी जेड पहले दिया ना उन्होंने, या एक्चुअली ये रॉन्ग ही है क्वेश्चन, बट आप ऐसे अभी आप आंसर लिखो। यहाँ पे पहले डी जेड दिया है, मतलब ई टू एफ ये जेड के लिमिट से, फिर वाई दिया है सो सी टू डी ए वाई के लिमिट से, फिर एक्स दिया है मतलब ए टू बी ए एक्स के लिमिट से। तो कोई भी क्वेश्चन देखो, बट जब भी डी एक्स से मल्टीप्लाई होगा एक्स के लिमिट्स आपको कंपलसरी क्या चाहिए, ए टू बी। कहाँ पे आ रहा है ये? एक्स के limits A to B, Y के limits C to D, Y के लिमिट्स सी टू डी और जेड के लिमिट्स ई टू एफ। तो ऑप्शन बी को ही टिक करो आप। एक्चुअली जब आपको ऑर्डर मेंशन करना ना तो उसका राइटिंग का वे ये नहीं होता, ऐसे ब्रैक, हाँ ऐसे होता है, ये जो ऊपर दिया ना सी में, ओके, इस वे में लिखते हो तो ये आपको ऑर्डर कंफर्म समझ में आती है from the question. So the order of this given question is D Z D X D Y. इस वे में कभी नहीं लिखना है कि इस वे में आप लिखते हो तो D Z D Y D X not gives you order, ठीक है। तो ये क्वेश्चन में टाइपिंग मिस्टेक है, बट वो समझ में आ जाएगा। और आप इंटीग्रल को सेपरेट इसलिए कर रहे हो क्योंकि एक्स का, वाई का और जेड का तीनों के टर्म अलग अलग है। So in that case you can separate the integral, मतलब triple, triple integral of f of x y z is actually the product of three integral. ये इन जनरल ट्रू नहीं होता। ये कौन से केस में हो रहा है? जब एक्स का फंक्शन, वाई का फंक्शन, जेड का फंक्शन, तीनों का फंक्शन अलग अलग है। ये ज़्यादातर पोलर में यूज होने वाला है। आर का पार्ट अलग है, थीटा का पार्ट अलग है, फाई का पार्ट अलग है, तीनों को भी सेपरेट करो, ये फास्ट हो जाता है। एक टाइम पे तीनों सॉल्व करो, हो गया। हाँ और बोलो। तो ये थ्री सिंपल है, ये सारे इजी है। चलो फोर्थ सिंपल है, फिफ्थ में कुछ इश्यू नहीं है। करेक्शन थे वो मैंने आपको ग्रुप पे फॉरवर्ड किए। ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन ना, हाँ। इसमें क्या हुआ? हाँ ये इलिप्सॉइड का क्वेश्चन है। अभी इसके पोलर कोऑर्डिनेट्स अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किए। R is x is equal to A, R cos theta sine phi, Y equal to B, वो सारे R sine theta cos phi Z equal to R cos theta, वो सारे आप as it is copy paste करो। D x D y D z को रिप्लेस करना है A B C R square sine theta D R D theta D phi. यहाँ पे थीटा के लिमिट से zero to two pi, R के लिमिट से zero to क्या zero to one and phi के लिमिट से फाई के zero to two pi phi के zero to two pi theta के ज़ीरो टू पाई आर के लिमिट ज़ीरो टू वन जो पोलर कोऑर्डिनेट्स ऑफ़ इलिप्सॉइड वहाँ से as it is copy paste करो और डायरेक्टली ट्रिपल इंटीग्रल सॉल्व करो। अभी इसका वॉल्यूम कैलकुलेट करना है ओके मास की वैल्यू क्या आएगी? वॉल्यूम इंटू डेंसिटी तो पहले आप वॉल्यूम कैलकुलेट करो तो फॉर्मूला आएगा triple integral r square d r d theta d phi where r vary from zero to one correct phi vary from zero to two pi theta vary from zero to pi okay और लास्ट में के एक्स वाई जेड से मल्टीप्लाई करो आंसर को। समझ में आ रहा है? इलिप्सॉइड का वॉल्यूम कैलकुलेट करो। हाँ फिर उसको डेंसिटी से मल्टीप्लाई करो दैट गिव्स यू मास हाँ।
सर एक और क्वेश्चन है वॉल्यूम का उसमें कैसे इंटीग्रल से कैसे करेंगे सिलेंडर स्फीयर में तो कोऑर्डिनेट्स वॉल्यूम का उसमें करके आता है तो क्यूब का कैसे करेंगे?
कौन सा क्वेश्चन था?
सो I think ये सिक्स का टेन सिक्स का टेन उसके बीच में कुछ
एक बार फिर से बोलो क्या था question six
नहीं सर नीचे थोड़ा सा sir volume of a cube is something उसमें
volume of cube cube का था क्या? एक मिनट। वो शायद इसमें होगा फिर वॉल्यूम का है ना। वॉल्यूम ऑफ़ सिलेंडर स्पीयर हाँ ये। हाँ। हाँ तो आ, अभी वॉल्यूम का आपका फॉर्मूला क्या है? ट्रिपल इंटीग्रल इसमें इसको पोलर से इससे करो। आ, क्या बोलते हैं आप? Cartesian triple integral d x d y d z correct ये आपका वॉल्यूम का फॉर्मूला है। और फिर z के limits zero to a zero to
sir सबके लिमिट ज़ीरो टू ए आएगा ना सर क्योंकि सिक्स में भी आएगा
वही है ना फिर। तो directly zero to a zero to a zero to a correct तो ये आप कार्टेशियन से ही करो। ठीक है। वो उससे सिंपल है। ठीक है, यहाँ पे कुछ क्यूब ऐसा स्पेसिफाई नहीं किया उन्होंने। ठीक है डायरेक्टली दिया। हाँ और?